हाँ जी। <clears throat> गुड मॉर्निंग। बहुत सारे बच्चों का ये कहना था सर कि आपका जो रिवीजन वीडियो डाला हुआ है या जो आपकी एग्ज़ाम ओरिएंटेड बुक्स हैं उसमें क्वेश्चंस कवर्ड नहीं है, तो उन क्वेश्चंस का आपने वीडियो यूट्यूब में डाला है या फिर कुछ क्वेश्चंस इधर है, कुछ क्वेश्चन एडिशनल क्वेश्चन है, तो हम परेशान हो गए ढूंढते कि कहाँ से यूट्यूब से उठाए कि कहाँ से उठाए। तो बच्चों का कहना है कि सर Exam Oriented Batch के अलावा, ध्यान से समझना, Exam Oriented Batch के अलावा हमें जो भी क्वेश्चन करना, हम कोई यूट्यूब वगैरह देखना नहीं चाहते। या यूट्यूब से भी उठाए तो आपने बार बार हर बार जो पेपर आया आप डालते गए हैं, पर हमें पता नहीं कि कौन से क्वेश्चन करना है कौन से क्वेश्चन नहीं करना है। और जिन्होंने रिवीजन भी कर रखा है उन लोगों के लिए भी, क्योंकि रिवीजन भी मैंने Exam Oriented Batch से करवा रखा। तो प्लीज़ हमको जो बुक है उसके अलावा अगर कोई क्वेश्चंस करने हैं तो उसका एक पीडीएफ दे दीजिए, वो मैं आपको दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाओ कि वो पीडीएफ मिल जाए। सर उसमें प्रेजेंटेशन इंस्टीट्यूट का ही, और उसके अलावा मैं वीडियो भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, दो घंटे का वीडियो होगा जिसमें मैंने सब कुछ डिस्कस कर दिया हूँ। नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन ऐसे हो गए जो ऑलरेडी हम बना चुके हैं। मतलब यार फिगर ही चेंज थी, तो मैंने कहा कौन अपलोड करे, पर फिर भी बच्चों की डिमांड है नहीं सर कर दो ना सर, हम प्रैक्टिस कर लेंगे, तो चलो ठीक। हाँ कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो गए जिसमें कॉन्सेप्ट भी हो गए, दो घंटे में सब कुछ हो जाएगा। अच्छा उसके अलावा अब कुछ नहीं करना, इधर उधर नहीं जाना। एमटीपी के एक दो क्वेश्चन छूट गए थे वो भी मैंने कवर करवा दिया। ठीक है सर, मतलब Exam Oriented Batch या एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स दी गई है या जो रिवीजन लेक्चर दिए गए उसके अलावा आपको ये लेक्चर देखना है, देखना है किसी भी हालत। इसमें सारे क्वेश्चंस मैंने कवर कर रखे हैं और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना। जितने भी नए क्वेश्चंस आए हैं वो फटाफट से मैंने कवर करवा दिया। दो घंटे में मैंने आपका ज़्यादा टाइम नहीं लिया, दो घंटे में सब कुछ खत्म कर दिया। ठीक है सर, तो अब, अब जो मैंने इधर उधर वीडियो डाल रखी होगी कि यार ये वाला क्वेश्चन ये वाला, वो कुछ मत कीजिए, बस ये क्वेश्चन कीजिए, दो ही काम कीजिए, एग्जाम ओरिएंटेड बुक या फिर रिवीजन लेक्चर जो देख रहे हैं वो रिवीजन करोगे, रिवीजन तो वही है एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स, उसके अलावा ये आपको लेक्चर देखना पड़ेगा। ठीक है, तो चले स्टार्ट करें क्या? यस सर, स्टार्ट करते हैं लेक्चर। ठीक है, तो बिना समय गवाए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। जो क्वेश्चन चलो करते हैं, आपको समझ में आते जाएगा। जैसे क्वेश्चन डेरिवेटिव से स्टार्ट करें पहला चैप्टर। ठीक है सर, पहला चैप्टर डेरिवेटिव्स, और डेरिवेटिव में ये क्वेश्चन सर हमारा देखा हुआ है ऑलरेडी, सिर्फ और सिर्फ रेट में अलग है। यस, और सर ये क्वेश्चन है किसका? ये क्वेश्चन है बीटा मैनेजमेंट।
अगर सर कब आया था, ये आया था एग्जाम में 2019, अगर मैं कहूँ तो इसलिए इस क्वेश्चन को कवर नहीं किया गया था क्योंकि यार एक ही टाइप के क्वेश्चन फिगर भर चेंज है तो कवर करने का मुझे सेंस नहीं लगा था। पर फिर भी बच्चे बोलते कि सर प्लीज़ आप भले ही फिगर भी चेंज क्यों ना हो, अमाउंट भी चेंज क्यों ना हो, प्लीज़ आप हमको दे दीजिए, तो ये कर दिया। एक भी पॉइंट में कुछ डिस्कशन वाला है नहीं है। ये मिलेगा आपको क्वेश्चन नंबर, अगर आपको एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स जो आपने मुझसे Exam Oriented Classes लिया होगा या आपने मेरी क्लासेस रिवाइज किया होगा तो रिवीजन वीडियो में भी देख लेना, क्वेश्चन नंबर 44 पेज नंबर 82, जिन्होंने Exam Oriented Batch लिख रखा, same question, question number 44 page number 82 पे है। तो सर इसको वापस करने की जरूरत नहीं है, नहीं है तो, और अगर टाइम है तो प्रैक्टिस के लिए ठीक है, ठीक है। Sir question number two, question number two आया था एग्जाम में मई 2022, सिमिलर क्वेश्चन। तो क्या किस चीज का क्वेश्चन है इसमें, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालना था, ओके सर, और कॉल ऑप्शन निकालना था अगर एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल करके हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सर कहाँ मिलेगा, सेम क्वेश्चन किया हुआ है क्वेश्चन नंबर 6 डेरिवेटिव चैप्टर में, क्वेश्चन नंबर 6 पेज नंबर 32। बात किसकी हो रही है, Exam Oriented Classes, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी करने की जरूरत नहीं है, पक्का नहीं है। क्वेश्चन नंबर 3, ये भी क्वेश्चन एक एक पॉइंट ऑलरेडी किया हुआ है, हालाँकि एग्जाम फिर नवंबर 2022 का है। फिर बच्चे वही है कि सर Exam Oriented बुक में ये कवर नहीं है, लेकिन इसी टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी कवर्ड है, अलग से करवाने का सेंस नहीं बनता था। तो फिर भी हम देखना चाहेंगे तो देखना चाहेंगे क्वेश्चन नंबर 46 पेज नंबर 86 Exam Oriented बुक में सिमिलर क्वेश्चन मिलेगा, फिगर चेंज है। सर वापस करें कि नहीं है ना भाई जरूरत, रट्टा थोड़ी ना मारना हमको, कॉन्सेप्ट हमको समझ में आ गया, बात खत्म। तो करने की जरूरत नहीं है, प्रैक्टिस करना है तो अलग मैटर है, पर क्या प्रैक्टिस करना है, मुझे नहीं लगता कि वापस सेम क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कवर नहीं था, सीधी सी बात है। ये क्वेश्चन भले ही डला हुआ था एमटीपी मार्च 2018 में, पर ये क्वेश्चन कवर नहीं था, इस क्वेश्चन को मैंने निकाला, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। तो देखिए कर ही It means अब कुछ नहीं करना है यार, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाओगे, that's it. Number of questions करने की बहुत ज़्यादा इच्छा है एक्स्ट्रा भी, तो ये क्वेश्चन वाकई अच्छा क्वेश्चन है, तो सुनना पड़ेगा क्या बोल रहा। ठीक है सर, यहाँ से इसको समझना पड़ेगा, इसमें टाइम लगेगा। देखो फर्स्ट अप्रैल 2015 को सुनिधि होल्डिंग अ पोर्टफोलियो, कितने सिक्योरिटी है? टेन, और जिसकी वैल्यू है nine nine four five four four five zero. This is value of portfolio. Value कितने स्टॉक है? टेन। तो वेटेड एवरेज बीटा, नौ सिक्योरिटीज का वेटेड एवरेज बीटा दिया है one point one zero, nine securities. Total ten है, टेन में से वन का दिया है, सॉरी वन का दिया है, वन, नाइन का दिया, वन बाकी है। सिंस she was expecting, और उसको लग रहा है कि जो प्राइस है वो गिरेगा, इसलिए उन्होंने हैज करना चाहिए, और कुछ नहीं बोला तो कंप्लीटली हैज। और उन्होंने पांच कॉन्ट्रैक्ट निफ्टी के क्या किया है, सोल्ड ही किया होगा। और जो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस अभी कितना चल रहा है, एट सेवन ऑन फर्स्ट अप्रैल। एक बात बताओ बस, क्या नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकालने portfolio into target beta minus portfolio divided by F into M into beta of future, ये फॉर्मूला था। जिन्होंने फॉर्मूला नहीं भी किया है तो भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर जिन्होंने मुझसे क्लास किया पक्का उनको ये फॉर्मूला तो पता हो। पोर्टफोलियो मालूम है क्या? यस। टारगेट बीटा कुछ नहीं दिया तो जीरो, और सर बीटा पोर्टफोलियो वो भी नहीं दिया तो एक्स, एक्चुअल में जीरो मानते हैं, एक्स तो हमको निकालना है। ठीक है सर, और हमको क्या एफ हमको पता है? यस, एट सेवन ये आ जाएगा, एट सेवन ये यहाँ आ जाएगा एफ। एम हमको मालूम है क्या? एम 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 मल्टीप्लायर नहीं दिया है क्या कि नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, एक कॉन्ट्रैक्ट, हाँ सर दिया तो है ट्वेंटी फाइव, यस यहाँ ट्वेंटी फाइव है, ये नहीं दिया तो इसको वन लेते हैं। क्या इसकी मदद से क्या हमें बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मिल पाएगा? हाँ सर। तो पहला काम तो कुछ था नहीं इस क्वेश्चन में, दिमाग चल जाता और इसकी मदद से बीटा ऑफ पोर्टफोलियो हम निकाल लेते वन पॉइंट वन जीरो टू। ठीक है सर, ये तो हो जाता। अब क्या है सर, अब क्या किया है इंस्टीट्यूट ने, बस एक एजम्पशन ले रखा है कि सर एक बात बताइए, टोटल ये कितने सिक्योरिटीज का है? टोटल सर टेन स्टॉक्स का।
टेन। और ये बीटा कितने स्टॉक का दिया वेटेड एवरेज? सर ये नाइन स्टॉक का दिया, हमको वन स्टॉक का निकालना है। आईसीएआई ने ये एज्यूम किया कि सब में वेट इक्वल है, मतलब, मतलब यार कि जितना पैसा लगा stock A B C D सब में इक्वल इक्वल वेट है, इक्वल इक्वल अमाउंट है। It means उसने कहा कि सर ये जो बीटा है ये नाइन्टी परसेंट वैल्यू पर है, नाइन्टी परसेंट, और मुझे दस परसेंट पे निकालना है। और ये बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकलेगा यहाँ, और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना निकला है सर? बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकला है वन पॉइंट वन जीरो टू, दिख रहा है आपको? ये टोटल कितने स्टॉक का है? टेन, मतलब हंड्रेड परसेंट पे। नाइन्टी परसेंट का बीटा मालूम है क्या? यस सर, नाइन्टी परसेंट का बीटा क्या दिया हुआ? नाइन्टी परसेंट का बीटा दिया वन पॉइंट वन जीरो, तो एक दस परसेंट का बीटा निकल सकता है। That's it, खत्म। ये निकाला, ये टोटल हंड्रेड परसेंट स्टॉक का बीटा है। ये सर नाइन्टी परसेंट का हमको मालूम है zero point nine zero, one point one zero, point one zero into beta, तो बीटा आ गया वन पॉइंट वन। ठीक है सर, कोई इश्यू नहीं है, सिंपल है। और आगे क्या लिखा है, रिकंसाइल कीजिए, आपने परफेक्टली हेज किया है, ठीक है, तो भले ही दो परसेंट से गिर क्यों नहीं जाता है, फॉल इन द मार्केट, अगर मार्केट दो परसेंट से गिरेगा तो बताओ आपने शॉर्ट किया है फ्यूचर सर, उससे प्रॉफिट होगा, भले ही पोर्टफोलियो से लॉस होगा लेकिन उससे तो प्रॉफिट होगा। बोले इसको रिकंसाइल कीजिए और ये बताइए कि भले ही मार्केट गिर जाता है तो भी आप प्रॉफिट कमाओगे। हाँ जी, ऑन कैश पोजीशन पक्का प्रॉफिट कमाएँगे। हालाँकि रिकंसाइल करने के लिए मैं क्या करता, मैं दोनों का चेक करता कि यार हमारा पोर्टफोलियो का क्या हो रहा और हमारा फ्यूचर का क्या, फ्यूचर से हमको कैश मिल जाएगा। तो शब्द कुछ और होने चाहिए था, आईसीएआई ने शब्द कुछ और ही लिखा हुआ है, ठीक है। अब जो लिखा है या तो उसको याद कर लीजिए, या तो फिर जो हमने लॉजिक के साथ करते थे यार पोर्टफोलियो मार्केट गिरा और पोर्टफोलियो गिरा तो पोर्टफोलियो से क्या हो रहा है हमारा, सर पोर्टफोलियो से प्रॉफिट हो रहा है और सॉरी लॉस हो रहा है, और कैश इस फ्यूचर से क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो इस दोनों को रिकंसाइल कर ले, ठीक है सर। मैंने जो करवा, चलो ठीक है आगे चलते हैं। Question number five, question number five अगर देखोगे तो सेम क्वेश्चन आपकी स्टडी मैट में भी और बुक में भी, और हमारी बुक में कहाँ मिलेगा, ये एमटीपी में डला हुआ है। हालाँकि ये एमटीपी में डलने से पहले स्टडी मैट में डला हुआ है सेम क्वेश्चन। और हमारी बुक में कहाँ डला हुआ है, हमारी बुक में question number twenty one page number fifty three. क्या खास बात, और वो जो स्टडी मैट में डला हो उसमें क्या खास बात है, तो सिर्फ है सिर्फ टेबल।
स्टडी मैट में जो डला हुआ है उसमें टेबल नहीं दिया हुआ है और इसमें टेबल दिया हुआ है। अब सर टेबल में याद है ना यार ऑप्शन बीएसएम, उसमें टेबल में हम क्या देखते थे सर? टेबल में हमको जो देखना होता था ये होता था, बिल्कुल सही, ये बीच में होता था, और हमको जो देखना होता था वो क्यूमुलेटिव एरिया देखना होता। इसको वो क्या, कौन सा एरिया बोलते हैं? क्यूमुलेटिव। ध्यान से समझना बेटे, यहाँ गलती कर सकती, क्यूमुलेटिव एरिया बोलते हैं। जनरली हमने जितने भी क्वेश्चन किए होंगे बीएसएम के, जनरली उसमें ट्रेल एरिया दिया रहता था, ये वाला एरिया दिया रहता था, तो सर वन से माइनस कर देते थे। अगर क्यूमुलेटिव एरिया दिया है तो फिर तो एरिया ही उठाकर ले लेते थे। हाँ सर, यहाँ तक तो हमको बात समझ में। और फिर मैंने यार कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, ऐसा हमने किया था, हमको याद है कि नहीं है आपको, ये है, हमें ये एरिया चाहिए, ये सर मीन हो गया, यस इसको बोलते थे मीन, पता नहीं आपको याद है कि। और हम जो है कभी-कभी ये वाला एरिया दिया रहता था, दे सकता है ये वाला कि यार मीन से कितना, तो फिर इसको हमें ये पॉइंट फाइव ऐड कर, इसका एरिया पॉइंट फाइव होता है ना, तो सर ये जो अगर मीन से यहाँ तक का एरिया दिया है एक्स तक का, तो सर पॉइंट फाइव ऐड काम हो जाएगा। अगर कॉमन सेंस की बात करो तो ये। अब जब मैं इस दिया है तो लिखा है cumulative area of the number of standard deviation from mean, ये शब्द खतरनाक है, फ्रॉम मीन। मीन मतलब सर ये होता यहां से यहां तक का एरिया दिया है क्या? इंस्टीट्यूट ने यहां गलती कर दिया भाई, फ्रॉम मीन नहीं लिखना था, इस वजह से कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा। सीधा लिख देता क्यूमुलेटिव एरिया तो ये दिया। और आईसीएआई ने भी ये क्वेश्चन एमटीपी का तो ध्यान देना, आईसीएआई ने भी इसको कौन सा एरिया माना है सर? इसको एरिया माना है क्यूमुलेटिव एरिया। ठीक, वैसे भी सर अगर बहुत ज़्यादा नॉलेज होगा तो आपको मालूम है कि एरिया जो है पॉइंट फाइव से ज़्यादा आ रहा है, मतलब क्यूमुलेटिव एरिया ही होगा। पता ना सर, इधर का फिफ्टी परसेंट इधर का फिफ्टी परसेंट, हाँ सर ठीक। बस एक बात याद रखना, ये जो दिया है वन से माइनस मत करना, ये ऑलरेडी क्यूमुलेटिव एरिया दिया हुआ है। और फ्रॉम मीन के चक्कर में मत पड़ना, यहाँ दिख रहा पॉइंट फाइव से ज़्यादा है, मतलब यार इधर का पॉइंट फाइव है और इधर मतलब ये दिया है ना पॉइंट फाइव जीरो सिक्स, तो ये मत मानना कि ये वाला एरिया दिया, पॉइंट फाइव से ज़्यादा आ रहा है, तो पॉइंट फाइव से ज़्यादा आ रहा मतलब क्यूमुलेटिव एरिया। ठीक है सर।
ठीक है सर, चलते हैं आगे। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। ये क्वेश्चन ऑलरेडी हमारा कहाँ कवर्ड है ऑलरेडी, तो क्वेश्चन नंबर 21, अ, हमारे Exam Oriented Batch का पेज नंबर 50। तो ये सॉल्यूशन तो बहुत बड़ा है इसका, इसको करवा चुका हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर 6 में मुझे ज़्यादा कुछ समझाना ही नहीं है, हालाँकि ये एमटीपी सितंबर 2022 का क्वेश्चन है, लेकिन सच्चाई ये है कि सेम क्वेश्चन हमारा किया हुआ है, सेम क्वेश्चन, फिगर थोड़ा सा चेंज था इसलिए मैंने इसको वैसे भी नहीं उठाया। और ये क्वेश्चन कहाँ मिलेगा? हमारी बुक में, exam oriented question number 88 page number 34, और डिस्क्रिप्शन में तो मैंने ऑलरेडी डाल दिया। तो सर इस क्वेश्चन पे डिस्कशन की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 7 भी ऑलरेडी किया हुआ है, यस सेम क्वेश्चन है, फिगर चेंज है, और ये क्वेश्चन आया था एमटीपी सितंबर 2022, और ये भी ऑलरेडी कहाँ डला हुआ है तो, आ, हमारी बुक में, हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर 38 पेज नंबर 75। चेक करते हुए, हुए चले जाऊँगी। आ, सर इन क्वेश्चन को वापस करने की ज़रूरत नहीं है भाई, इसलिए आवश्यकता नहीं है क्योंकि सेम क्वेश्चन किया हुआ है ऑलरेडी। और सर ये भी क्वेश्चन, ये तो यार बच्चों वाला क्वेश्चन है, हालाँकि सितंबर 2022 के एमटीपी में डाला हुआ था, पर क्वेश्चन नंबर 36 पेज नंबर 73 हमारी बुक में ऑलरेडी कवर्ड है, तो पक्का इसको तो करने की जरूरत नहीं, बस फिगर अलग है इसलिए मैंने डाल दिया कि चलो कर लो अगर टाइम है तो। It means अगर मैं कहूँ अभी तक मैंने दो ही क्वेश्चन डिस्कस किया है जिसको करना था, और जिसको करना है, और एक तो करना था नहीं, बस उसमें मैं आपको टेबल करके बता, मतलब एकमात्र क्वेश्चन था डेरिवेटिव में जो मैंने बताया कि यार कुछ अच्छा है। ये भी डला हुआ था एमटीपी सितंबर 2022 में, पर हमारी बुक में ऑलरेडी इस टाइप का ना जाने कितने क्वेश्चन है। सर इसको पक्का नहीं करेंगे कि पक्का नहीं करना, पक्का नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर 51 पेज नंबर 35। तो सर फिगर तो अलग है तो कर लो। अगर आपको ऐसा लग रहा है सर अमाउंट तो अलग है ना यार, तो एक बार कर सकते हो, टाइम हो तो। क्वेश्चन नंबर 51 पेज नंबर 35। तो हमारा डेरिवेटिव खत्म। बस बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान है सर, बहुत सारे क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन नहीं है भाई, सिंपल है। ऑलरेडी आपने जो किया सफिशिएंट है, एक आध क्वेश्चन है वो जो मैं करवा सकता हूँ। तो इंटरेस्ट हमारा सेकंड चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, इंटरेस्ट रेट रिस्क।
इसमें कहाँ चेंजेस अगर देखूं तो कोई चेंजेस नहीं है। आ, ये क्वेश्चन आया था और ये डिस्प्यूटेड क्वेश्चन था, इसमें बच्चे एग्जाम में दो बाईस में डिस्प्यूटेड क्वेश्चन था। हालांकि ये बात मैं डिस्कस कर चुका हूँ Exam Oriented Batch में भी कि करना क्या है। क्वेश्चन नंबर 21 पेज नंबर 37 में ये क्वेश्चन ऑलरेडी है, हालांकि उसका जो सॉल्यूशन है वो आईसीएआई के हिसाब से। तो सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी? कुछ नहीं, ऑलरेडी क्वेश्चन किया हुआ, बस एक बात को ध्यान रखना आने वाले क्वेश्चंस में, किस बात को ध्यान रखना क्या है, इस क्वेश्चन को डेज को लेकर काट दिया गया था, तो बस मैं आपको बोल रहा हूं लोन किस दिन लिया गया सर? एक जुलाई, एक जुलाई 2018। और डेट, ये रेट कब का है? सात, सेवन परसेंट सर, सेवन परसेंट है इकतीस बारह दो हज़ार अठारह। तो सवाल ये है कि आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो इंटरेस्ट का अमाउंट है फर्स्ट हाफ ईयरली का, फर्स्ट हाफ ईयरली का, वो एक जुलाई से इकतीस बारह दो हज़ार आठ अठारह लेना चाहिए कि इकतीस बारह से छः लेना चाहिए? बस सवाल इतना। अगर मैं यहाँ से यहाँ लूँ तो छः छः महीने का तो इंटरेस्ट है बेटे, ये क्वेश्चन डेज में करता है आईसीएआई। तो अगर आपका ये कहना, बेटे ध्यान से समझ, अगर आपका कहना सर एक जुलाई को लोन ले रहा है तो वहां से हमें काउंट करना पड़ेगा डेज, यस, तो रेट हम फिर ये वाला क्यों लेंगे सेवन परसेंट? यार जिस दिन लोन लेते हो क्या हमें छह महीने बाद रेट पता लगता? नहीं, हमें तो उस दिन का रेट चाहिए और उस दिन का रेट तो दिया नहीं है। तो अगर बच्चों को कहना ये सेवन परसेंट का जो कैलकुलेशन है इंटरेस्ट का अमाउंट, इंटरेस्ट का अमाउंट, मैं पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन आपका देखा हुआ। तो एक ये तरीका कि एक जुलाई से इकतीस बारह ले लेता हूं मैं, तो सर जुलाई से काउंट करें कि यस, तो थर्टी वन इकतीस अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, यहां से यहां होता है वन एटी फोर डेज का इंटरेस्ट लेना है। पर एक ये भी हो सकता है कि दिन यहां से यहां काउंट करना चाहिए, मतलब जैन फेब मार्च अप्रैल मई और जून, वन एटी वन डेट। तो बस पहला जो इंटरेस्ट का अमाउंट आएगा, डिस्प्यूट इसी पे था कि वन एटी फोर डेज का आएगा कि वन एटी वन डेज का। जो आपकी Exam Oriented बुक में क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर देख लेना, क्वेश्चन नंबर मैंने बताया था ना।
क्वेश्चन नंबर 21 में जो सॉल्यूशन होगा वो सॉल्यूशन आईसीएआई का पहला जो सॉल्यूशन है उस भाई उसमें क्यों मैं चेंज करूँगा, तो उसमें 184 डेज। पर अब आपको क्योंकि यार सजेस्टेड में आंसर 181 दे रखा तो हम इसके हिसाब से नहीं करेंगे, आगे आप इसके हिसाब से करोगे, दैट्स इट। मतलब सर हमको क्या करना है फाइनल बताइए। फाइनल है कि पहला जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो 31/12 से 30/6 होगा, फिर दूसरा इंटरेस्ट 30/6 से 31, मतलब काउंट यहाँ से यहाँ होगा इस डेट से, अब हमको मतलब नहीं। इसी तरह से ये सॉल्यूशन है, आपको यही वाला फॉलो करना है, ठीक है जी, यही वाला फॉलो करना। मतलब सर हमको 31/12 से 30/6 तक का लेना है, ओके, और हमें 181 डेज के हिसाब से काम करना। यहाँ ध्यान, यहाँ आप 29 का फैब लेना पड़ेगा, फैब, क्योंकि 30/6/2020 है, तो 30/6/2020 मतलब आपको समझ रहे हो ना कि आपको जो फैब मंथ है वो 29 डेज का काउंट करना, इसलिए यहाँ 182 डेज हो जाए। तो बस यही एक चीज़ है जो आपको बिल्कुल ध्यान सावधानी से काम करना है। यहाँ गड़बड़ करोगे तो नंबर कट जाएगा, उसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं होगा, इसलिए प्लीज़ इस क्वेश्चन को, हालाँकि पहले भी बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं मेरे इस क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 2 एमटीपी अक्टूबर 2021 का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमने कवर नहीं किया है, एग्जाम में भी आया नहीं, चिंता मत करो। तो सर कवर करे कि ये क्वेश्चन एग्जाम का नहीं है, ये एमटीपी डाल दिया गया था, आज तक आया नहीं है, इसलिए मैंने इसको कवर उठा लिया। पढ़े एक बार समझने की कोशिश करें कि इधर ही कर ऐसे पढ़ाने, हम्म, ठीक है। तो लिखा CMT pension fund has a portfolio of shares diversified company value 800 crore. इस क्वेश्चन को प्लीज आपको करना है, जिसको मैं बोल रहा हूँ ना करना है मतलब करना है, ठीक है सर। एक सीएमटी पेंशन फंड और इन्होंने पोर्टफोलियो में पैसा लगा रखा और रिटर्न आएगा और कितना रुपए लगा रखा है, 800 CR। Enter into a swap arrangement, और स्वैप करना चाहते किसके साथ, बूम बैंक।
इस क्वेश्चन में भाई साहब उन्होंने दो तरह से काम कर रखा, स्वैप भी कर दिया, अच्छा क्वेश्चन है प्लीज, स्वैप का स्वैप भी कर दिया और साथ साथ उन्होंने डेरिवेटिव भी डाल दिया, दोनों क्वेश्चन एक साथ कर दिया। तो sir Boom bank on term that it will get 1.15% quarterly, और बोले हमको मिलेगा, वो मिलेगा 1.15% क्वार्टर मतलब 3 मंथ, और नोशनल प्रिंसिपल और कितना 100 सीआर। सर हमने जो पोर्टफोलियो में किया है वो फिक्स नहीं मिलेगा ना भाई, मतलब सर ये तो फिक्स मिलेगा ना, बैंक से तो फिक्स ही मिलना, और जो पोर्टफोलियो से मिलेगा रिटर्न उसको हम क्या करेंगे, उसे दे देंगे floating, that's it. In return of portfolio which is exactly tracking. और बोले जो सेंसेक्स जितना चेंज होता है उसी रेशियो में पोर्टफोलियो का वैल्यू चेंज होता है, ठीक है। अभी कितना है सेंसेक्स, 43.200, ठीक है। सर ये पर क्वार्टर है कि पर एनम है? बेटे पर क्वार्टर कुछ लिखा नहीं है, 1.15% क्वार्टरली शब्द लिखा, तो बहुत समस्या आ सकती कि सर ये पर एनम है कि नहीं है। नहीं है सर, आप तो बोल रहे थे कि कुछ नहीं लिखा, आपको लैंग्वेज समझना पड़ेगा सब सब। It will get 1.15% quarterly, that's it, यही शब्द लिखा है, तो इसको पर एनम मत लेना। अब you are required to determine the net payment to be received और paid if Sensex turn out. अगर सेंसेक्स हो जाता है 43720 फर्स्ट क्वार्टर में, फिर ये वाला हो जाता है, फिर ये हो जाता है, ये हो जाता है, तो बताइए कि नेट सेटलमेंट में क्या होगा। तो आपको क्या करना होगा, आपको पोर्टफोलियो रिटर्न निकालना पड़ेगा। सबसे पहले 800 करोड़ का 1.15% करो, आपको कैलकुलेशन रुपीस इन करोड़ में करना है और राउंडेड ऑफ करना 2 डेसिमल प्लेसेस तक। तो पहला मिलेगा कितना, हर क्वार्टर में सेम ही मिलेगा। तो सबसे पहले आप 800 करोड़ इंटू 1.15%, nine point nine point two zero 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 ऐसा बोला है, 4 डेसिमल पॉइंट्स तो मैंने कर दिया। कितना मिलेगा पक्का है, पर ये हर बार चेंज होगा। तो पहले क्वार्टर का मैं कर रहा हूं, फिर आगे हम क्वेश्चन में देख लेंगे। तो पहले था 43.20, अब हो गया 43, 43, ये 43720, अब हो गया 437, पहले था 43200। तो यूनिटरी मेथड से करें क्या? यस। टोटल कितना है सर? 800 करोड़। पहले था 43200, अब हो गया 43720। 800 divided by 43200 into 43772, एट हंड्रेड करोड़ से माइनस एट हंड्रेड कर दो तो सर नेट आ गया nine point six two nine six. बात समझ में आ रही है सर? Eight hundred minus eight hundred क्यों कर रहे हो बेटे, मुझे तो रिटर्न निकालना है ना, इसलिए मैं प्रिंसिपल को हटा दिया। अल्टीमेटली अगर आप 800 नहीं भी नहीं लगाओगे तो भी परसेंटेज ऑफ रिटर्न निकल सकता है, इंटू 800 कर देना, क्या फर्क पड़ता है सर, हमको समझ में आ गया। अब यार देखो 9.2 आना है, 9.6296 से जाना है, तो नेट में सर, नेट में सीएमटी देगा, यस 9.6296 माइनस 9.2, तो नेट में हमको देना पड़ेगा, कितना पड़ेगा, 0.429। इसी तरह से हर क्वार्टर में, क्वार्टर का कैसे करोगे सर, फिर हम इससे कंपैरिजन करेंगे, सॉरी इससे कंपैरिजन करेंगे इसका, बस ये चलते रहेगा, ये सॉल्यूशन है आप। और देना है तो उसने माइनस में दिखा रखा, बाकी तो सर एक चीज तो फिक्स है, ये जो आना है वो फिक्स है, जो पेबल है वो ये है, तो फिर तो नेट निकलते जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, बेह-, बेहतरीन क्वेश्चन लगा मुझे, क्वेश्चन अच्छा है दोनों मिलाकर। चले जी, बस उसमें दो ही क्वेश्चन थे, एक क्वेश्चन तो करने का बनता है, एक क्वेश्चन तो सिंपल था, कुछ अमेंडमेंट था उस क्वेश्चन में, वो अमेंडमेंट ऑलरेडी मैंने शेयर कर चुका था। सर फॉरेक्स स्टार्ट करें, यस फॉरेक्स। हम्म, तो फॉरेक्स स्टार्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी इस टाइप का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमारी बुक में question number 101 page number 1 covered, exam में आया था मई 2022 में, पर ये क्वेश्चन कवर्ड था, सिर्फ एक पॉइंट एक्स्ट्रा। इसमें हो क्या रहा था, आप कोई मशीन खरीद रहे थे, ठीक है, और मशीन का कॉस्ट कितना था, डॉलर पंद्रह हज़ार तक, ठीक है, फिफ्टीन थाउजेंड कॉस्ट था।
आप लोन ले सकते थे, या तो इंडिया से लोन लेते थे 19% क्वार्टरली कंपाउंडेड करके, या तो फिर न्यूयॉर्क ब्रांच से ऑफर था 180 डेज का। ठीक है, तो हमें ये काम करना था कि मशीन आज इंडिया से उधार ले, इंडिया से उधार लेके या फॉरेन से। अगर मैं फॉरेन से उधार लेता हूँ तो इंडिया से उधार है, ये, अ, फॉरेन ब्रांच से उधार है। अगर फॉरेन ब्रांच से उधार लेता हूँ तो मुझे टोटल मिलाकर आज से 160 दिन बाद 15150 पेमेंट करना पड़ेगा। 15150 पेमेंट कर, और 15150 को मैं मल्टीप्लाई कर दूं किससे, 77 से, तो टोटल मिलाकर कि, अ, मतलब ये रेट कौन सा सर, ये फॉरवर्ड रेट है, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड रेट ही 6 महीने बाद, तो आंसर इतना आ जाता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ऑलरेडी। और फिर कौन सा अच्छा ये हो गया, उसमें पॉइंट, पॉइंट नंबर वन टू के लिए मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ, वन तो ऑलरेडी किया, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर टू में लिखा based on the present market condition company is not interested to risk of currency fluctuation. बोले हम रिस्क नहीं लेना चाहते, तो भाई फॉरवर्ड कवर करो। तो बोले फॉरवर्ड कवर करने से हमें देखोगे तो सर दो रुपए ज्यादा जा रहा है, यस दो रुपए ज्यादा जा रहा है, ठीक है। अगर हमें फॉरवर्ड कवर ना भी करे, किसी दूसरी तरह से हैज करे, फॉरवर्ड कवर ना करे, पर हैजिंग के तो बहुत सारे तरीके होते हैं, किसी और मेथड से हैजिंग कर रहा है, तो टोटल हमारा खर्चा जो है वो आ रहा है थर्टी थाउजेंड। तो बताइए आपकी क्या एडवाइस है? सवाल ये है, क्या हम फॉरवर्ड कवर करें तो हमारा एक्चुअल में दो रुपये ज़्यादा जा रहा है, तो हमारा कितना ज़्यादा जा रहा है? तो इंस्टीट्यूट कह रहा है यार टोटल पंद्रह हज़ार डॉलर है, यस, तो बोले टोटल पंद्रह हज़ार डॉलर इंटू टू, तो टोटल मिलाकर थर्टी थाउजेंड रुपीज आ रहा है। और अगर हम किसी और दूसरे मेथड से भी हेज करें तो थर्टी थाउजेंड ही है, तो ठीक है चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये गलत है, क्योंकि आप हैज जो है वो पंद्रह हजार डॉलर का कर ही नहीं रहे हो, आप ज्यादा डॉलर का हेजिंग कर रहे हो फॉरवर्ड में, आप तो वन फाइव वन फाइव जीरो का हेज कर रहे हो। उस हिसाब से आपको फॉरवर्ड कवर अगर हम करते तो हमारा हेजिंग कॉस्ट कितना पड़ा, one five one five zero into two, तो हेजिंग कॉस्ट हमारा पड़ रहा है थर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड। लेकिन किसी और टेक्निक से करेंगे तो थर्टी थाउजेंड कॉस्ट है, तो हमें वो अदर टेक्निक्स एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। That's it, ये होना चाहिए था क्वेश्चन। इन्होंने क्या लिखा है वो मैंने।
मैंने भी लिखा कि हाँ जी आप कर सकते हो, क्योंकि अगर आप फॉरवर्ड पोजीशन लेते हो तो increase cash outflow by the same amount. Same amount से सेम अमाउंट नहीं होना चाहिए था कि उसमें ज़्यादा हो जाता। बाकी आप समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ। हमें फॉरवर्ड कवर की अपेक्षा अदर टेक्निक से काम कर लेना चाहिए कि अदर टेक्निक में थर्टी थाउजेंड रुपीज़ लग रहा है हेजिंग कॉस्ट, और जबकि फॉरवर्ड कवर में हमारा एक्स्ट्रा जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू बिल्कुल छोड़ देना, ऑलरेडी इस का क्वेश्चन कवर करवाया है मैंने। ओके सर, ये क्वेश्चन एग्जाम नवंबर दो हज़ार बाईस में आया था, ऑलरेडी क्वेश्चन कवर्ड है। और कहाँ कवर्ड है, फॉरेक्स चैप्टर में जाओगे तो फॉरेक्स चैप्टर में क्वेश्चन नंबर इलेवन पेज नंबर फोर्टी फोर। ये क्वेश्चन अच्छा था सर, एग्जाम में आया था जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। ये क्वेश्चन वाकई अच्छा क्वेश्चन है। एक पल को देखने से लगता है कि आईआरपी है। तो, तो आपने ये क्वेश्चन बेटे मैंने चुन चुन के निकाला, अगर एक भी क्वेश्चन बचा होगा ना तो मैं भी वो भी चुन के लगा, भले ही वो सिमिलर जैसा दिखता हो, पर मैंने कहा यार पूरा एक एक क्वेश्चन एमटीपी आरटीपी के जमाने का मुझे मतलब नहीं, मैंने क्वेश्चन निकाल लिया। ठीक है सर, अब क्वेश्चन एक बार रीड करोगे ना तो समझ में। Interest rate for three month in US, समझना क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इसको करना है। Interest rate for three month USA and Canada are as follows. Borrow interest currency दे रखा है और कैनेडियन डॉलर। ठीक है सर, यूएस और कनाडा का बोरिंग रेट दिया है और इंटरेस्ट रेट दिया। और सर ये क्या दिया, ये रेट दे रखा है, रेट क्या दे रखा है, कैनेडियन डॉलर पर यूएस डॉलर, ठीक है, और फॉरवर्ड रेट भी दे रखा है। ठीक है, करना क्या है, advise the currency in which borrowing and lending for three month needs to be done for the company three month के लिए ninety divided by three sixty days. मांग क्या रहा, मुझे पर्सनली ऐसा लगा कि सर ये इंटरेस्ट रेट पैरिटी है, interest rate parity, but, but कि जो शब्द लिखे है ना कि बताइए कौन सी करेंसी में हमको बोरोइंग करना है, कौन सी करेंसी में हमको लेंडिंग करना है, ये शब्द लिखे हुए।
हमको मतलब याद रखना कि किसके लिए बात हो रही है, यूएस के लिए। तो चलो फाइनल हो गया कि यूएस के पर्सन को किस करेंसी में बोरो करना है, किस करेंसी में इन्वेस्ट करना है। यूएस, तो यूएस में कौन सी करेंसी चलती है, डॉलर। और सर कितना ले ले, यहाँ आया नहीं है तो आईसीएआई ने एज्यूम किया डॉलर वन थाउजेंड, ठीक है जी, वन लाख भी ले सकते हो। इंस्टीट्यूट ने वन थाउजेंड डॉलर के हिसाब से वन थाउजेंड डॉलर। अब सोचते सबसे पहले किसकी बात करते सर, सबसे पहले बात करते हैं बोरोइंग। अगर हम बोरो करते तो दो जगह से कर सकते थे, यूएस से और कनाडा से। हमें एक हज़ार डॉलर चाहिए, ऐसे इन्वेस्टमेंट का कर लेते, पर पहले मैं बोरोइंग वाली बात करूं। अगर सर मैं यूएस से ही बोरो करता तो बोरोइंग रेट क्या होता, 2.5%। कितने मंथ के लिए करना है हमको सर, हमको करना है बोरोइंग का रेट 2.5% नहीं होता सर, ये वाला होता है, ये इंटरेस्ट गलत लिखा है, ये इन्वेस्ट होता सर। बोरोइंग का रेट लिखा है 4%, तो 4% के हिसाब से बोरोइंग हो जाता। आ, थ्री मंथ है तो four into three by twelve, तो सर होता 1% के। तो सर अगर 1000 हम बोरो करते इंटू वन पॉइंट जीरो वन, तो सर हमें पेमेंट करना होता dollar one zero one zero, US dollar one zero one zero का पेमेंट करना होता अगर हम यूएस से बोरो करते तो। Currency of borrowing, currency of investment के तो ना जाने कितने क्वेश्चन कर रखे हैं। और सर हम कनाडा से बोरो करते तो वहां से हम डॉलर बोरो नहीं करते, तो फिर क्या करते हम कैनेडियन डॉलर बोरो करते। ओहो, मतलब सर हम क्या कोशिश कर रहे हैं, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि यार हम कैनेडियन डॉलर बोरो करके हम, अ, उससे डॉलर खरीदते, हम डॉलर खरीदते तो बैंक डॉलर बेचता, बात समझ में ना। कैनेडियन डॉलर बोरो होता, यूएस में आते, यूएस में कैनेडियन डॉलर दे देते और बदले में हमको डॉलर मिलता, मतलब बैंक दूसरी बैंक डॉलर बेचता। सर 1.240, यस 1.240, तो एक हजार टू फोर जीरो, तो सर हमको कैनेडियन डॉलर 1240 बोरो करना पड़ता। हाँ जी 1240 किसके हिसाब से 4.5, तो 4.5 into one, four point five into three by twelve divided by hundred plus one, sir one point Zero one one two five से मल्टीप्लाई कर देंगे into one two four zero. तो सर ये अब आ गए, हमको जब वापस करना पड़ेगा तो sir Canadian dollar one two five three point nine five वापस करना पड़ेगा। यस, जब वापस करना पड़ेगा तो इतना कैनेडियन डॉलर हमको खरीदना पड़ेगा। मैं कह रहा हूँ टोटल कॉस्ट कितना पड़ेगा, ठीक है सर, इतना कैनेडियन डॉलर हमको खरीदना पड़ेगा। तो सर बैंक डॉलर खरीदेगा, कैनेडियन डॉलर बेचेगा, यस। तो अब क्या करेंगे हम लोग, डिवाइडेड बाय 1.255, तो हमको उस हिसाब से यहाँ डॉलर का कॉस्ट पड़ गया nine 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 point one. तो बताओ डॉलर अगर बोरो करना है तो कहाँ से बोरो करना है सर? यहाँ से, कनाडा से, क्योंकि सस्ता पड़ रहा है, वही उन्होंने किया हो, मुझे नहीं मालूम कैसे किया। सबसे पहले बोरोइंग की, अगर यूएस से बोरो कर रहा है तो डॉलर वन जीरो वन जीरो, और कैनेडियन से, से बोरो कर रहा है तो nine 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 point one six. आठ नंबर का क्वेश्चन था, ठीक है, जिसमें कम है मतलब सर ये कम कहाँ, कनाडा में कम है तो कनाडा से। और ठीक यही काम आपको कहाँ का, इन्वेस्टमेंट का, आप इन्वेस्टमेंट का कर लोगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब बात आपको समझ में, प्लीज इस क्वेश्चन को करते हुए चले। सर फॉरेक्स में और कोई चेंज है क्या? ये आया था एमटीपी अक्टूबर 2019 में का क्वेश्चन है, एमटीपी अक्टूबर 2019, सिंपल क्वेश्चन था और क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, ठीक है, वो डाल दिया भाई, फिगर है, ये क्वेश्चन को वापस डालने का सेंस नहीं था, पर चलो डाल दिया। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था ऑलरेडी। ये क्वेश्चन हमारा question number 40 page number 76 में डला हुआ है। क्यों टारगेट रहता है ऐसा? क्योंकि यार क्वेश्चन बहुत सारे ना हो जाए कि फॉरेक्स के 200 क्वेश्चन ना हो जाए, इसलिए हम सिमिलर टाइप के क्वेश्चन अवॉइड करते हैं। यार क्यों डाल रहे हो जबरदस्ती, उससे होता है क्या, बच्चे परेशान होते हैं। तो ये क्वेश्चन को नहीं भी करोगे तो चलेगा, फिगर चेंज है, और कर भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। सेम क्वेश्चन हमारा ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर 40 पेज नंबर 76, ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। ये इसमें कहाँ चेंज है सर? ये एमटीपी अक्टूबर 2021 page number 92, question number, sorry question number 92 page number 48 already covered है। एक जगह पर दिक्कत, सर इस क्वेश्चन में क्या दिक्कत? कुछ नहीं, क्वेश्चन देख के समझ गया होगे कि आप ये ओवरड्यू फॉरवर्ड कौन।
क्या हुई थी, चार अप्रैल को हमको लोन चाहिए था, ठीक है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया चार अप्रैल, तो चार अप्रैल, मैं सीधी सीधी बात कर रहा हूँ तो याद चल रहा है आपका। चार अप्रैल को कस्टमर आया, तो हम कितने दिन तक वेट करते हैं, तीन दिन तक, सात अप्रैल। बस मुझे ये समझ में नहीं आया कि ये चौदह अप्रैल का रेट दिया ही क्यों। दूसरा, ये मार्च गलती से प्रिंट कर दिया था, ये मार्च नहीं, ये था अप्रैल, ये हो गया मई, ये हो गया जून और ये हो गया जुलाई। अगर मार्च है तो मार्च का रेट आया कहाँ से? इतनी ज़्यादा गलतियां हैं ना इस क्वेश्चन में, बिल्कुल मेरा करवाने का दिल नहीं करता इस क्वेश्चन को, पर क्या करें, है, है एक्चुअल में है तो करवाना तो पड़ेगा। उसके बाद जो भी है मतलब सर फिर एक रेट होता था, कैंसिलेशन वगैरह होता था, ये ये सब कुछ कवर है आपका। अब तो मुझे कोई, मुझे जानता हूँ इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं होगी, अब प्रॉपर वे में करते जाओ। ओके सर, अब सुनो आखिरी, आखिरी खेल, आखिरी खेल ये होता है कि वो लास्ट में आपसे मांगता, बाकी सब ठीक है, न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट, ये शब्द मांगता, new contract rate. New contract rate का मतलब भाई आप सात अप्रैल को जब कैंस-, जब कस्टमर आया सात अप्रैल को, तो उस समय पर कस्टमर से सात अप्रैल को तो आया नहीं, कस्टमर तो चौदह अप्रैल को आया। ओहो, अब समझने की कोशिश करना, जब कस्टमर आपके पास चौदह अप्रैल को आया, फोर्टीन अप्रैल, तो सात अप्रैल को तो आप ऑलरेडी कैंसिल कर चुके थे। यस। तो जब चौदह अप्रैल को आया तो कब के लिए? बोले चौदह जून के रेट के लिए आया। और जून का रेट क्योंकि मैंने यहाँ चेंज किया तो जून का रेट फिर ये वाला होना चाहिए, और कौन सा वाला होना चाहिए, आ, बैंक बेचने वाला था तो ये वाला रेट होना चाहिए। अगर मैं कहता हूँ कि मैंने यहाँ चेंज कर दिया तो चौदह अप्रैल का रेट ये वाला होना चाहिए था, इंस्टीट्यूट ने इसको जून वाला ही ले लिया, उन्होंने seventy four point zero five two five लिया है। सर इसको याद रखेंगे क्या, कैसे? अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये एक्चुअल में होना चाहिए था मेरे हिसाब से seventy three point seven zero five zero, पता नहीं, फिर भी एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, बाकी कोई दिक्कत नहीं। Seventy four point zero five two five ये वाला रेट लिया, जबकि ये मेरे लिए, मेरे हिसाब से अगर मैं चेंज करूं तो ये जुलाई का रेट है, अगर मैं चेंज ना करूं तो फिर पूरा की पूरा क्वेश्चन गड़बड़ हो जाएगा। तो चौदह अप्रैल का रेट बस इसलिए बता रखा है कि कस्टमर जो है वो चौदह अप्रैल को आया। बहुत सारी समस्याएं आ सकती है सर, इंटरेस्ट का क्या होगा, जब कस्टमर लेट आया तो इंटरेस्ट भी तो वहां तक का कैलकुलेशन होना चाहिए ना। बहुत सारी बातें, तो मैं ज़्यादा झंझट में पड़ना नहीं चाहता।
पहले जो काम कर रहे थे वो दो के हिसाब से करेंगे, क्योंकि मैं इस टाइम पे आपको कंफ्यूज नहीं करवाना चाहता, इस समय आप मैं आपको रटवाना चाहता हूँ। तो जैसे कर रहे थे वैसे करोगे, बस न्यू कॉन्ट्रैक्टेड रेट में कस्टमर चौदह अप्रैल को आया तो चौदह अप्रैल को देख लेना कि किस दिन के लिए एक्सटेंड करना है, और जिस दिन के लिए एक्सटेंड करना उस दिन का आप रेट ले। फॉरेक्स में और कोई क्वेश्चन नहीं है, फॉरेक्स में और कुछ नहीं है। तो डेरिवेटिव में और इन डेरिवेटिव के अलावा फॉरेक्स में और इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट, ये चार चैप्टर हो गए। अब आगे बढ़ रहे हैं और हम बढ़ रहे हैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल, ठीक। इंटरनेशनल फाइनेंशियल में एक तो ये है क्वेश्चन नंबर वन जो कि इसी काम का नहीं है, question number five page number already covered है, ठीक। मतलब सिर्फ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बस यही क्वेश्चन था, और जिसको भी कर मतलब सर इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में एक भी एडिशनल क्वेश्चन। ओके सर, और आगे चलते हैं, अब बात करते हैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन। सिक्योरिटी वैल्यूएशन में है थोड़े बहुत question. Sir international financial management के अलावा सिक्योरिटी एनालिसिस, सिक्योरिटी वैल्यूएशन है, बॉन्ड है, मैं सारा ही करवा रहा हूँ। सिक्योरिटी वैल्यूएशन में कॉर्पोरेट वैल्यूएशन भी है। सिक्योरिटी वैल्यूएशन में ये क्वेश्चन है जो मई 2022 में आया था, पर बुक में नहीं डाला गया, उसकी वजह है क्योंकि सेम क्वेश्चन फिगर भर चेंज है। क्वेश्चन नंबर 36 पेज नंबर 64 में आपको मिल जाएगा हमारी बुक में, ठीक, इसलिए जरूरत नहीं थी इसकी। क्वेश्चन नंबर टू अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू सर ये एग्जाम में आया था नवंबर 2022 में, नवंबर 2022, ठीक है। एक बार पढ़ते हैं, लिखा हुआ है मिस्टर एक्स वांट्स टू, हालाँकि हर बार जब जब भी पेपर आता है मैं अपलोड कर, ये सब वीडियो अपलोड है, ऐसा मत समझो कि वीडियो अपलोड नहीं है, पर ठीक है सबको मैंने एक साथ कर दिया। Mister X wants to invest one lakh in the seventh year bonds, तो मिस्टर एक्स जो है उन्होंने बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रखा, कितना रुपए इन्वेस्ट किया सर? एक लाख का सेवन ईयर बॉन्ड। कूपन कितना है सर? एट परसेंट। याद है ना आपको, एट परसेंट कूपन।
फेस वैल्यू हंड्रेड, और ये जो बॉन्ड्स इश्यू हुए हैं वो दो साल पहले इश्यू हुआ था, तो सर इसका मतलब ये हुआ कि अभी भी पाँच साल बाकी है, अभी भी पाँच साल बाकी है, बिल्कुल सही, अभी भी पाँच साल बाकी। You are requested to advise him what is the maximum price for the bond. Maximum price निकालना, प्रेजेंट वैल्यू निकालना for the bond to be paid in the following scenario. Required rate of return कितना है? नाइन परसेंट, नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दो। तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना है? सेवन परसेंट, तो सेवन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दीजिए। फिर एट पॉइंट टू फाइव परसेंट, तो उससे डिस्काउंटिंग कर दीजिए। सर परपेचुअल क्या, परपेचुअल क्यों भैया, लाइफ तो दिया है पाँच साल, पाँच साल में रिडीम्ड हो जाएगा। और फिर साढ़े सात परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दीजिए। दैट्स इट। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई दिक्कत आएगी। इन्होंने पहले कहा कि ये परपेचुअल है, परपे यूनिटरी मेथड्स, यूनिटरी मेथड क्यों लगाएंगे हम जबरदस्ती, हम तो नॉर्मल करेंगे जैसे कर रहे हैं। और नॉर्मल अल्टरनेटिव, हम अल्टरनेटिव वाला ही, और अल्टरनेटिव वाले में आ गया नाइन्टी सिक्स पॉइंट नाइन नाइन। ठीक है सर, अगर हम सात परसेंट से डिस्काउंटिंग करते तो आंसर कितना आ रहा था? आंसर आ रहा था one zero one point one zero. Two five percent से करते, काउंटिंग करते तो ऐसे बात समझ में आ गई, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा ये। अब क्या है, अब बस देखो उन्होंने इफेक्टिव यील्ड कैसे निकाला। अब ध्यान से समझना यहाँ और ही सोच। पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, यहाँ मेरा अनुमान टोटली गलत हो गया, पर आपको वैसे ही करना जैसे the bond are available at par, sir मतलब सौ रुपए, और वन परसेंट इज ट्रांजेक्शन कॉस्ट, तो सर हमारा लक कितना रहा है, तो सर सौ प्लस वन परसेंट, तो सर वैसे तो बॉन्ड हमको वन जीरो वन का पड़ेगा। यस, तो बताइए इफेक्टिव यील्ड क्या है? इफेक्टिव यील्ड का मतलब मैंने क्या सोचा, वाई टी एम, और वाई टी एम में मुझे प्रेजेंट वैल्यू कितना लाना है वन जीरो वन, और किस रेट से डिस्काउंट करूं कि आंसर वन जीरो वन आ जाए। उस तरह से मैंने सोचा कि इट मीन्स मेरे हिसाब से अगर देखा जाएगा तो सेवन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट दिख रहा है। अगर मैं कॉमन सेंस की बात करूं सर, साढ़े सात percent, seven point seven five percent से डिस्काउंटिंग किया तो आंसर वन जीरो वन आ गया, तो वाई टी एम क्या होगा seven point seven five percent. I C A I ने ऐसे नहीं किया है, वैसे तो यही लॉजिकल है। आई सी ए आई ने कहा भी ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, सीधी सा काम करो। बोलो कूपन कितना मिलेगा आठ रुपये, उसके लिए हमने कितना लगाया वन जीरो वन, मतलब सर इन्होंने करंट यील्ड निकाल दिया।
Eight divided by seven point nine two. Sir ये इफेक्टिव यील्ड थोड़ी ना, इफेक्टिव यील्ड का मतलब आप भाई कुछ भी बोल दो आप, आपको जितना बोलना है इंस्टीट्यूट के लिए बोल दो, करना ऐसे ही है। आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट नाइन टू। ठीक है, अब सोचना दूसरा ये वाला पॉइंट प्लीज, ये इंपॉर्टेंट था, पॉइंट नंबर थ्री भी important. Find the number of days required to break even transaction cost if the bonds are available at par and transaction cost है टू परसेंट। अगर ट्रांजैक्शन कॉस्ट है टू परसेंट तो बताओ कितना आएगा transaction cost. Sir total one lakh का टू परसेंट ले लिया तो हमारा दो हज़ार रुपये ट्रांजैक्शन कॉस्ट लगा। ठीक है, वो पूछ क्या रहा, वो पूछ रहा है कि यार ये जो दो हज़ार रुपया लगा ये कितने साल में रिकवर, कितने दिनों में रिकवर हो जाएगा। तो भाई आपको एक लाख का ब्याज कितना मिल रहा है, आठ परसेंट, तो बताओ एक दिन का कितना, वन डे का। तो वन डे में हम कमाएँगे twenty two point two two rupees. Total खर्च कितना हुआ ट्रांजैक्शन कॉस्ट पे, टू थाउजेंड। तो बताइए कितने दिन में रिकवर हो जाएगा, आंसर आ रहा है नाइन्टी डेज। ठीक है, एक लाख का ट्रांजैक्शन कॉस्ट कितना दे रहा है, दो परसेंट। तो बोल रहा है कि यार ये टू परसेंट जो है टू थाउजेंड कितने दिन में रिकवर हो जाएगा, आंसर आ गया है नाइन्टी डेज। ठीक है सर, आ, ये तो थ्योरी है। ग्रोथ रेट का क्वेश्चन आया था, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट। आ, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि जितने मेरे वीडियो डले हुए हैं यूट्यूब में एडिशनल क्वेश्चंस करके, प्लीज़ अब उसको भूल जाना, इसी में मैंने सब कुछ करवाया, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, वो अलग अलग बटी हुई थी, हर बार क्वेश्चन पेपर के बाद वीडियो, हर बार क्वेश्चन पेपर के साथ वीडियो, अब ऐसा कुछ। टोटल एसेट्स दिया है, लायबिलिटी दिया, नेट इनकम दिया, डिविडेंड पेड दिया, सेल्स दिया। X want to know the extent sales can be increase without going for additional borrowing using sustainable growth rate. Sustainable growth rate का क्या मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, यस, बी इंटू बी का मतलब क्या होता है सर, बी का मतलब होता है retention ratio. Sir net income ये है, डिविडेंड पेड ये है, तो फोर पॉइंट फाइव मतलब twelve minus four point five, seven point five, seven point five divided by twelve into hundred. तो सर रिटेंशन रेशो तो हमको दिख रहा है सिक्सटी टू पॉइंट फाइव परसेंट।
मतलब सर सीधा लिख सकते हो ना point six two five, yes, into R, R का मतलब होता है रिटर्न ऑन इक्विटी, और रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे निकलते हैं सर? ये नेट इनकम है और एसेट से लायबिलिटी माइनस करोगे तो इक्विटी आ जाएगा, मतलब सर 250 माइनस 220 तो सर 30 आ गया इक्विटी, और 12 तो रिटर्न ऑन इक्विटी 12 कमा रहा है 30 पर इंटू हंड्रेड, फोर्टी परसेंट, तो ग्रोथ रेट निकल जाएगा point six two five into point four, तो पॉइंट टू फाइव, मतलब सर ग्रोथ रेट हो गया 20%। जब ग्रोथ रेट 20% है तो सेल्स इसी हिसाब से बढ़ेगा, तो 100 प्लस twenty five, sorry twenty five percent, तो आंसर आ जाएगा सेल्स, बढ़ी हुई सेल्स आ जाएगा 120। बस खत्म, अल्टरनेटिव करना नहीं है, सिंपल तो था। ठीक है, आगे चले क्या? क्वेश्चन नंबर 4 एग्जाम में आया था नवंबर 2019 में, इसका पेपर अपलोड किया था, पर चलो ठीक है कर लेते हैं, कुछ नहीं था question. The nominal value of 10% bonds issued at par, ठीक, by Messrs SK Limited rupees 100, the bonds are redeemable at 110 at the end of 5 year. सौ पर सौ रुपए का 10% कितना होता है? दस दस रुपए मिलेगा 5 साल तक, फिर रिडीम्ड हो जाएगा एक सौ दस रुपए। Determine the value of bond अगर डिस्काउंटिंग रेट 8% हो, 9% हो, 10% हो, 11% हो, क्या जबरदस्त टाइम पास है। और बताइए हाईएस्ट क्या आएगा, और फैक्टर भी दिया हो। ऐसे क्वेश्चन सर आ सकते हैं कि मैंने डाला भी नहीं भाई, ऐसे क्वेश्चन क्या करूँगा करूँगा, बस कर दिया इन्होंने। 1 2 3 4 और वैल्यू बॉन्ड कब, सर इसको नहीं भी करेंगे चलेगा, चलेगा ना भाई। क्वेश्चन नंबर 5 एग्जाम में आया हुआ, सेम क्वेश्चन डला नहीं है, पर ये क्वेश्चन डालने की ज़रूरत भी नहीं थी, एग्जाम में आया था मई 2019 में, ज़रूरत इसलिए नहीं क्योंकि बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, देखोगे पढ़ लेता हूँ मैं एक बार question. The shares of G Limited currently being traded, बोले शेयर का प्राइस अभी कितना चल रहा, 46 है, और company publish its result for the year 31 March 2019, declared a dividend, और डिक्लेयर्ड, डिक्लेयर्ड शब्द मिला, मतलब सर ये डी जीरो है 5 रुपए।
और आपको डिस्काउंटिंग किससे करना है? फिफ्टीन परसेंट से। और ग्रोथ रेट कितना है? Ten percent for three years और उसके बाद पंद्रह परसेंट। मतलब सर पहले साल पाँच रुपये फाइव को ten percent ten percent ten percent से बढ़ाएँगे, फिर परपेचुअल कर देंगे, ठीक है। You are required to advise the share of the company is being traded, बताइए प्रीमियम पर है कि डिस्काउंट पर, तो वैल्यू निकालते हैं। और मेरे ख्याल से कुछ है नहीं है, वैल्यू फाइनल वैल्यू आ जाएगा forty five point nine eight value, जबकि एक्चुअल प्राइस है फोर्टी सिक्स, तो सर ये डिस्काउंट पर ट्रेड होगा। अच्छा वो ऐड नहीं किया तो सर ये फाइनल वैल्यू नहीं है, फाइनल वैल्यू है ये, तो अगर ये ज़्यादा तो सर ये प्रीमियम पर ट्रेड होगा। अच्छा सॉरी एक्चुअली इंटर पता नहीं है इंस्टीट्यूट का आंसर है ना, तो थोड़ा सा गड़बड़ हो। तो सर फाइनली वैल्यू कितना आ रहा, ये आ गया sixty nine point eight eight, उसको पॉइंट सिक्स तो forty five point nine eight आ गया हमारा इसका वैल्यू, ठीक है। अब उसमें किसको ऐड करोगे, इसको ऐड कर दोगे तो फाइनली आ गया हमारा इंट्रिंसिक वैल्यू बॉन्ड। और सर एक्चुअल में कितना चल रहा है, सर एक्चुअल में चल रहा है फोर्टी सिक्स रुपीज़ प्राइस। वो पूछ क्या रहा सर, पहले वो देख लेते, पूछ ये नहीं रहा कि ट्रेड कितने पे होगा, वो बोल रहा ट्रेड कितने पे हो रहा है, मतलब बताना है कि ट्रेड प्रीमियम पर हो रहा है कि डिस्काउंट पे हो रहा है, ट्रेड किस पर हो रहा है। तो अगर मैं बात बोलूं ट्रेड किस पर हो रहा है तो फोर्टी सिक्स है प्राइस एक्चुअल में, जबकि होना चाहिए फोर्टी फिफ्टी नाइन, तो उस हिसाब से ये जो दिख रहा है बॉन्ड्स ये डिस्काउंट पर दिख रहा है, डिस्काउंट पर ट्रेड हो रहा है, ट्रेडेड एट डिस्काउंट, जबकि इसको होना चाहिए प्रीमियम पर। मैं ये कहना चाहता हूँ एक ही बात है, डिस्काउंट पर ट्रेड हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स एग्जाम में आया था जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। ओके देखिए कि क्या है, आगे आप लोग भी। हाँ, Messrs B limited has declared dividend, has declared मतलब सर ये हो गया डी जीरो, दो रुपये पचास, और ईपीएस कितना है सर, ईपीएस है सात रुपये। Earning of the company grow हो रहा है कितने परसेंट से, दस percent for next three years और तीन परसेंट उसके बाद।
ठीक है, तो सी एस ये तो सिंपल क्वेश्चन है। Pay out ratio during three years same रहेगा और उसके बाद सिक्सटी परसेंट, ये यहाँ, यहाँ काम अच्छे से करना, ठीक है। डिस्काउंटिंग रेट सोलह परसेंट बस, तो सर हो जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि हमको ईपीएस की ज़रूरत पड़ेगी। सर ईपीएस की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि डिविडेंड को तो ग्रो करना है ना दस परसेंट से बेटे, लेकिन ईपीएस लास्ट में जो फोर्थ ईयर होगा ना, फोर्थ ईयर में जो भी अर्निंग आएगा उसका सिक्सटी परसेंट आपको डिविडेंड देना पड़ेगा। इस टाइप का क्वेश्चन बहुत किया हुआ है तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक। इसलिए मुझे ईपीएस की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ ईपीएस का मुझे फिफ्टी परसेंट लेना पड़ेगा लास्ट में। तो ये वैल्यू आ गया, प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो ठीक है सर, हो जाएगा। क्वेश्चन सिंपल है। क्वेश्चन नंबर सेवन अच्छा है, करने वाला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven please, अच्छा क्वेश्चन है, राइट शेयर्स का पढ़े एक बार की? यस सर, एक बार पढ़ते क्वेश्चन। लिखा Aggressive Limited is proposing to fund its expansion plan of rupees twelve crore. बोले बारह करोड़ रुपए की जरूरत है और कैसे काम करेंगे? बोले हम राइट इश्यू करेंगे। ठीक है भाई, बारह करोड़ रुपए चाहिए राइट इश्यू। अब भी मार्केट प्राइस कितना है? फोर्टी रुपीज। ठीक है। Board willing to offer a discount twenty percent current market price, मतलब सर ये राइट का कौन सा प्राइस हो गया? ऑफर प्राइस हो गया। Forty minus twenty percent, sir offer price हो गया थर्टी टू। ठीक है। The board also desire that the full ex right price of the shareholder to be restricted to ten percent of current market price. मतलब जो एक्स राइट प्राइस निकालते थे ना, तो फोर्टी माइनस टेन परसेंट सर वो थर्टी सिक्स होना चाहिए, थर्टी सिक्स होना चाहिए। तो sir number of new shares मांग रहा है। अब एक्स राइट प्राइस निकालने का फॉर्मूला क्या था? एक्स राइट प्राइस इसी यहाँ लिखते थे sir number of shares before right, जो हमको मालूम नहीं है, और यहाँ क्या लिखते थे नंबर ऑफ राइट शेयर्स। अगर मैं कहूँ कि number of shares before right कितना है तो मान लेते वन, वन मानने में क्या दिक्कत है? यस। और उसका राइट प्राइस uh, कितना था सर? चालीस इंटू वन ऐसा मान लेते हैं, प्लस और ऑफर प्राइस कितना है? थर्टी टू इंटू एक्स। तो पता लग जाएगा कि कितने के बदले में कितने राइट शेयर्स। ये फ्रैक्शन में आएगा हालाँकि, उसको हम ठीक कर लेंगे। डिवाइडेड फ्रैक्शन में भी आ सकता है, अगर चार के बदले में एक होगा, चार के बदले में एक तो एक के बदले में पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। डिवाइडेड बाय सर ये हमको मालूम है कि यस ये हमको मालूम है, और ये कितना दिया है सर? ये है थर्टी सिक्स।
सर यहाँ क्या करते थे सर, यहाँ वन प्लस एक्स मतलब एक्स ही, वन प्लस एक्स मतलब एक्स ही होगा क्या, जो भी होगा बस निकाल लेंगे। वन प्लस एक्स, एक्स नहीं होगा सर, ठीक है, और इससे निकाल लेंगे तो किस्मत से वो एक्स वन आ गया, मतलब एक के बदले में एक शेयर। तो ये वाला पार्ट अच्छा था, देखा जाओगे देखोगे तो ये वाला पार्ट अच्छा था, ट्रिक था इस। फिर तो थियोरेटिकल वैल्यू ऑफ राइट और नंबर ऑफ ये तो इजीली, ठीक है। एमटीपी में कब डाला था? अक्टूबर 2022, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 में कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं, मत करना इस क्वेश्चन। हालाँकि एमटीपी सितंबर 2022 में डला हुआ है, लेकिन ये ऑलरेडी क्वेश्चन हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर 72 पेज नंबर 105 में कवर्ड। बस एक ये है कि इस क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 72 105 है उसमें ये सब ये लाइन नहीं लिखी थी हैविंग बीटा 2, ये बोले बीटा 2 है, और हालाँकि ये लाइन लिखा भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, आंसर सेम है, आपसे बन जाए। वो सॉल्यूशन भी दे दिया मैं। अब सिक्योरिटी एनालिसिस पे जाते हैं। सिक्योरिटी एनालिसिस के बाद 2 मिनट का ब्रेक ले लेंगे, फिर आगे चलेंगे। सिक्योरिटी एनालिसिस में कुछ भी नया नहीं था, बस एक्सपोने उसमें एक ही तो टॉपिक है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, उसी का क्वेश्चन आया था। तो सर इसको डाले क्यों है? क्योंकि ये क्वेश्चन बुक में डाला है कि नहीं डाला इंपॉर्टेंट नहीं है। सर कब आया था वैसे ये क्वेश्चन? ये आया था एग्जाम में 2022। हमारी बुक में भी सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 पेज नंबर 2, कोई फर्क नहीं पड़ता, 2-3 क्वेश्चन मैंने डाल रखे। एक चीज में दिक्कत आ गई क्योंकि इसमें वो एक्सपोनेंशियल फैक्टर नहीं दिया है। तो सर आपने बताया था ना, ऐसा नहीं कि आपने बताया नहीं, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का फैक्टर मैंने बताया था 2 डिवाइडेड बाय एन प्लस 1, हाँ सर बताया था। अब बच्चों का ये कहना सर एन क्या ले, क्योंकि हमें वैल्यू निकालना है 15 डेज का, तो यहाँ 15 प्लस 1 16 ले, या फिर ये वाला डे ले जो 8 दिन का दिया हुआ है। भाई कैसी बात कर, इससे तो फ्यूचर का है, आने वाले 8 दिन के लिए निकालना है, पर टोटल मुझे एवरेज तो 15 दिन का करना पड़ेगा। तो हमें यहाँ अगर दिया है तो यहाँ आप लॉजिक की करो ना, कॉन्सेप्ट की। कॉन्सेप्ट ये है कि मुझे यहाँ के लिए यहाँ तक कितने दिन का एवरेज हो रहा है सर, एक्चुअल में 15 दिन का एवरेज हो रहा है, यहाँ एक्चुअल में 15 दिन का एवरेज हो रहा है, पिछले वाले से आने वाले 8 दिन तक का निकालना, पर 15-15 दिन का एवरेज करना है, ठीक है।
बस बाकी और कुछ नहीं है। तो बच्चों को यही एक समस्या आ गई यार ये कैसे निकल, यहाँ फिफ्टीन डेज का लेना था, बाकी और कुछ नहीं था, आराम से कैलकुलेशन तो ये सब समझा चुका हूँ, तो मैं इस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर, मतलब सर टू डिवाइडेड बाय सिक्सटीन करना था, two divided by sixteen. Sir corporate valuation ख़त्म करते ना, इसके बाद दो मिनट का ब्रेक ले लेते, ठीक है। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन एक बार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कुछ नहीं है तो मैं बात भी नहीं करूँगा, ऑलरेडी हमारी बुक में कवर्ड है। सेम फिगर का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पेज नंबर ट्वेंटी थ्री। ये क्वेश्चन हालाँकि एग्जाम में आया हुआ था मई दो हज़ार बाईस में, कवर क्यों नहीं है? क्योंकि सेम फिगर है, सेम, सेम कुछ सेम मतलब फिगर चेंज है, क्वेश्चन सेम है, कॉन्सेप्ट सेम। अगर टाइम है तो आप कैलकुलेटर चला सकते हो। एग्जाम में आया था मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, हमारी बुक में कहाँ मिलेगा? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पेज नंबर। ठीक ऐसे ये वाला भी क्वेश्चन है, इस मैटर पे भी मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि ऑलरेडी बुक में कवर्ड है। फिगर सेम क्वेश्चन है भाई, बस फिगर थोड़ा सा इधर उधर है। Question number sixteen page number exam में आया था नवंबर दो हज़ार बाईस। चले आगे, मुझे मालूम था कि कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में मुझे कुछ करना नहीं। सर अब बचा क्या है, कौन कौन से टॉपिक बचे? अब बचे हमारे मर्जर, उसके अलावा कॉर्पोरेट वैल्यूएशन तो हो गया, मर्जर के अलावा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, और क्या बचा है? म्यूचुअल फंड। ठीक है जी, बाकी तो क्वेश्चन Exam Oriented बुक में डाल ही रखे। तो ठीक है सर, एक छोटा सा ब्रेक लेते पाँच मिनट का और स्टार्ट करते। चलो जी आगे चले, ब्रेक खत्म। यस, तो अब स्टार्ट कर रहे हैं और अब हम आगे चल रहे हैं मर्जर एंड एक्विजिशन। ठीक है, क्या क्या है नया था, कुछ नए क्वेश्चंस। अ, ये क्वेश्चन अच्छा है लेकिन ऑलरेडी हमने कवर कर रखा है। मार्केट वैल्यू मांगा है, व-, ये जो माँगता है ना value of original share holding, ये मैंने आपको डिटेल में समझाया था। ठीक सर, किस क्वेश्चन में समझाया था? तो नया क्वेश्चन नहीं है भाई, भले एग्जाम में दो हज़ार बाईस में same question, question number forty four exam oriented batch page number eighty five में मिल जाए, सेम, थोड़ा भी अंतर नहीं है, डिटेल में डिस्कशन हो चुका हो। सॉल्यूशन भी दिया है, चाहो तो देख लेना।
सर ये वाला क्वेश्चन ये भी बहुत अच्छी डिटेल में समझाया है और क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 29 में बिल्कुल रिपीट नहीं करूँगा, मैं जो ऑलरेडी समझा चुका हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो वापस एक बार कर सकते हो, पर जरूरत नहीं। सर ये कब आया था? ये आया था एग्जाम नवंबर 2022। ठीक है सर, कोई इश्यू नहीं। ये क्वेश्चन की तो बात ही छोड़ दो, ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से कर रखा है। ठीक है, क्या है फिगर सेम रहती है तो मैं सोचता हूँ नहीं डालना चाहिए बुक में। और सर ये क्वेश्चन तो हमको मालूम है 4 5 6 पॉइंट पूछता था और जनवरी 2021 में आया था। ठीक है, नहीं डाला। क्वेश्चन नंबर 10 है हमारी बुक में पेज नंबर 21 पे। ये सारे पॉइंट्स मैंने डिटेल में डिस्कशन किया और कुछ भी चेंज नहीं, सेम क्वेश्चन है। सर ये क्वेश्चन भी डिस्कशन हो चुका है कि यस, एमटीपी अप्रैल 2021 है और ऑलरेडी सेम क्वेश्चन, यही क्वेश्चन डाला हुआ, सेम क्वेश्चन डाला है, वैसे यहाँ डालना भी नहीं चाहिए था। बुक में चेक करोगे तो क्वेश्चन नंबर 46 पेज नंबर 89। ठीक है सर, ये ऑलरेडी अगर करना हो तो देख सकते हो, पर ऑलरेडी कवर। तो अगर मैं कहूँ मर्जर एंड एक्विजिशन में एक ही नया क्वेश्चन था और वो है क्वेश्चन नंबर 5। अच्छा क्वेश्चन जो कि एमटीपी मई 2020 में था, एमटीपी मई 2020 क्या था आखिर उस क्वेश्चन में, एक बार देख ले क्या। यस, सब कुछ सही है, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन में कुछ स्पेशल बात है, क्वेश्चन में सीए इंटर का कुछ मसाला डाल के रखा है बस। एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड को एक्वायर करना चाहते हैं कि भाई वाई लिमिटेड को एक्वायर करना चाहते हैं और कुछ डेटा दे रखा है, जीपी रेशियो देखा, मार्केट कैप दे रखा, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो दे रखा, टर्नओवर और डेटा टर्नओवर रेशियो दे रखा है, debenture, debentures, equity shares, operating expenses दिया है, कॉर्पोरेट टैक्स दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है और डेटर्स भी दे रखा है। स्वैप रेशियो निकालना ईपीएस के बेसिस पे, तो क्या ईपीएस निकल सकता है? तो नंबर ऑफ शेयर्स दिया है क्या? नंबर ऑफ शेयर्स दिया है और मार्केट सर इससे तो एमपीएस निकल सकता है, यस 75 लाख डिवाइड, पर ईपीएस कैसे निकलेगा सर? ईपीएस और एमपीएस के बेसिस, सवाल बस ईपीएस कैसे निकले सर? सारे एक्सपेंसेस माइनस कर देंगे, किसमें से सर? सेल्स में से। सेल्स कहाँ है?
तो सेल्स टर्नओवर रेशियो दिया है तो सेल्स निकालने के दो तरीके हैं, या तो स्टॉक टर्नओवर रेशियो या इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो या तो डेटर टर्नओवर रेशियो। अब सवाल ये है, पढ़ा होगा सीए इंटर में, स्टॉक टर्नओवर रेशियो में जनरली सीओजीएस निकलता है और डेटर टर्नओवर रेशियो में सेल्स निकलता है। और कौन सा सेल्स निकलता है याद रखना, क्रेडिट सेल्स निकलता है। अच्छा, सीओजीएस अगर हम निकाल सकते तो जीपी रेशियो दिया तो सेल्स निकल जाएगा। तो सवाल बस इतना सा है कि यार स्टॉक टर्नओवर रेशियो यूज करना चाहिए कि डेटर टर्नओवर रेशियो यूज करना चाहिए? दोनों से सेल्स निकल सकता है, पर डेटर टर्नओवर रेशियो से सिर्फ क्रेडिट सेल्स निकलेगा, जबकि स्टॉक टर्नओवर रेशियो से सीओजीएस निकलेगा। जीपी को यूज करेंगे तो फिर सेल्स निकल। तो आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में स्टॉक को यूज किया है, तो बस ये बात याद रखना। ठीक है जी, ओके सर। तो उसके हिसाब से उन्होंने सेल्स निकाल लिया, सेल्स में से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस कर दिया। सर सीओजीएस माइनस कर देंगे कि सीओजीएस माइनस नहीं कर रहा हूं मैं, एक और बात याद रखना, एक और बात, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में सीओजीएस जुड़ा हुआ होता है तो जबरदस्ती दिमाग मत चलाना। ये एक और एक चीज है जो कॉस्ट में आपको याद रहनी। लिखा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस 86% इसी में सीओजीएस, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो यार जीपी रेशियो कितना है 20%, जीपी है 20% और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस, खैर इतना रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, बस याद रखना आप एक। ठीक है सर, बाकी तो क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं थी, फिर तो आराम से हो। इस क्वेश्चन को देख लेना प्लीज, इस क्वेश्चन को आप पक्का देख लेना। क्वेश्चन नंबर 6 भी नया क्वेश्चन है मर्जर एंड एक्विजिशन का, नवंबर 2021 के एमटीपी में डला हुआ। तो सर ज़्यादातर क्वेश्चन एमटीपी से है। हाँ जी, ज़्यादातर क्वेश्चन हमने एम, क्योंकि एमटीपी हमने ज़्यादा यूज नहीं किया था, कंप्लीटली यूज पढ़े। देखा, Snack limited is taking over Lizard limited, both are listed company, price earning ratio Lizard जिसको हम टेक ओवर कर रहे हैं उसका प्राइस अर्निंग रेशियो 4 भी हो सकता है, 7 भी हो सकता है और अभी 5 है, मतलब 3 प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है। और ईपीएस पहले था तीन रुपये चालीस पैसे, अभी है चार रुपये, एक्सपेक्टेड है चार रुपये। तो बताइए वैल्यू ऑफ शेयर क्या आएगा using price earning model. Sir EPS price earning ratio खत्म कहानी, यस, पर कौन कौन सा ईपीएस, ये वाला लेना है कि ये वाला लेना है, और कौन सा प्राइस अर्निंग रेशियो, ये ले कि ये ले कि ये ले, तो उन्होंने सब ले लिया। मतलब तीन और दो दो दो, मतलब छह उसने, मालूम है ना, पहले ये लेकर इन दोनों को यूज किया, ये लेकर इन दोनों को यूज, मतलब टोटल मिलाकर अगर क्वेश्चन देखोगे तो उन्होंने कितनी सारी वैल्यू निकाल लिया। मतलब सर ये भी हो सकता है, ये भी, अलग अलग सिनारियो के हिसाब से वैल्यू निकाल, ठीक है। Okay sir, time pass question, पिछला वाला अच्छा था, प्लीज पिछला वाला क्वेश्चन करोगे, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है सर। अगले चैप्टर पे अब दो ही तो चैप्टर बाकी है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और म्यूचुअल फंड। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में मई 2022 में क्वेश्चन आया था और किस चीज़ के लिए था, और ये क्वेश्चन था बीटा के लिए। और क्या बीटा का क्वेश्चन ऑलरेडी हमारी बुक में है? Yes, question number 15 page number 36, same question मैंने करवा रखा कृष्णा लिमिटेड करके, ठीक है सर, याद है, तो प्लीज़ इस पे मैं डिस्कशन नहीं करूँगा। फिगर थोड़ा सा अलग है, आप यूज कर लें। अच्छा, ये क्वेश्चन आया था, याद है, एक पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग का मिस सुनिधि करके था। हाँ सर, मिस सुनिधि करके, सेम क्वेश्चन है, मिस सुनिधि करके पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग। एक होता था सी पी, नहीं सी पी पी आई नहीं है इसमें था, एक होता था कांस्टेंट मिक्स, कांस्टेंट मिक्स के अलावा एक होता था बाय एंड होल्ड, याद है कि नहीं है पता सर, याद है। कांस्टेंट मिक्स में मान लो सर उस क्वेश्चन में क्या खास बात थी, उस क्वेश्चन में अगर मैं कहूँ 2 लाख था, वो सुनिधि वाला क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, मिस सुनिधि, तो सर उसमें हम 1 लाख रुपए इक्विटी में लगाते थे और 1 लाख बॉन्ड्स में लगाते थे, म्यूचुअल फंड में और 1 लाख बॉन्ड्स में। ये कौन सी थी? कांस्टेंट मिक्स। और बाय एंड होल्ड में वैसे तो कॉन्सेप्चुअल ये था कि आधा पैसा इक्विटी में लगाना, आधा पैसा बॉन्ड्स में, और उसको होल्ड करके रखना, रीबैलेंस नहीं करना। याद होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। मिस सुनिधि वाले क्वेश्चन में आपने सारा की सारा 2 लाख रुपए किसमें लगा दिया? इक्विटी में लगा दिया। सर क्यों लगाया था? तो मैंने थोड़ा बहुत बताया था, वैसे कॉन्सेप्चुअल गलत है, इसमें भी आधा पैसा बॉन्ड्स में, आधा पैसा इक्विटी में, लेकिन फिर मैंने आपको एक लाइन पढ़ के बताया था मिस सुनिधि वाले क्वेश्चन में। यस सर, और कौन सी लाइन क्या लिखा हुआ था उसमें मैं आपको बता देता हूँ। Equity fund consist of equity only. मैंने कहा देखो ऐसा लिखा इक्विटी ओनली, हालाँकि कॉन्सेप्चुअल गलत था, मेरा उस क्वेश्चन में भी यही मानना था कि आधा पैसा बॉन्ड्स में लगना चाहिए, आधा पैसा इक्विटी में। बाई एंड होल्ड का कॉन्सेप्ट वही है। तो मिस सुनिधि वाले में क्या किया था, क्वेश्चन बुक में है जो स्टडी मैट में सर, उसमें आधा पैसा, उसमें पूरा की पूरा इक्विटी में लगाया था बॉन्ड एंड होल्ड। तो उसी सेम क्वेश्चन ये भी है, लेकिन ये जो क्वेश्चन आया है ये आया था नवंबर 2022 में, और इस क्वेश्चन में पहले नंबर पे वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो मांगा था। तो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो दो तरीके से, कांस्टेंट मिक्स में दिक्कत नहीं है, दिक्कत है बाय एंड होल्ड में। और भाई साहब इस क्वेश्चन में अगर देखोगे टोटल लगाना था पाँच लाख, पाँच लाख में दो लाख पचास हजार इन्होंने बॉन्ड्स में लगाया और दो लाख पचास हजार इक्विटी में लगाया और इसका वैल्यू ये आ गया। काश आपको अंतर समझ में आ जाए। अगर मिस सुनिधि सर ऐसा वाला क्वेश्चन होगा कि हमारे ऐसा वाला क्वेश्चन, यस आप निकाल लीजिए अपनी बुक में क्वेश्चन नंबर 48 पेज नंबर 99 बुक में सॉल्यूशन तो है ही, हर बुक के साथ सॉल्यूशन दिया। उसमें क्या था, बस अंतर समझने की कोशिश करना थोड़ा सा। मिस सुनिधि वाले क्वेश्चन में पूरा पैसा आपने इक्विटी में लगाया था, दो लाख रुपए, वो दो लाख रुपए दिख रहा होगा आपको, बाय एंड होल्ड की मैं बात कर रहा हूँ। और इसमें उन्होंने आधा आधा लगाया, कॉन्सेप्चुअल सही किया। सर हमें कैसे करना, आप दोनों ही अल्टरनेटिव कर लेना प्लीज। वैसे तो लेटेस्ट जो आया है उसको हम सही मानते, उस हिसाब से ये ज्यादा सही है, ठीक है। आधा पैसा बॉन्ड्स में, आधा पैसा इक्विटी। तो हमने जो टेक्निक्स यूज किया था कांस्टेंट मिक्स, उससे पोर्टफोलियो की वैल्यू आई थी 556065, यस। और बाय एंड होल्ड से टेक आंसर आ रहा पांच लाख पचास हजार। तो हमने मिस सुनिधि ने, मिस श्रीनिधि ने जो टेक्निक की उससे पोर्टफोलियो का वैल्यू ज्यादा आ रहा है। तो बताओ उसने जो टेक्निक एडॉप्ट की उसमें कोई एरर है कि नहीं है भाई, पोर्टफोलियो का वैल्यू ज्यादा है तो एरर किस बात का। तो वही उन्होंने पूछा था कि whether there are any error in the technique of developed by Srinidhi, answer आएगा नो, पोर्टफोलियो का वैल्यू ज्यादा आया। ये इन्होंने ये जो कहानी लिखा है ना, इससे मैं खुश हूँ, ये कहानी प्लीज इस कहानी पर फोकस नहीं करो, ठीक। सीधी सी बात है कि हमारा इस टेक्निक से portfolio, hence there is no error in the technique strategy adopted by Miss Srinidhi, ठीक। यहाँ गलत लिखा रखा है, तो प्लीज इस क्वेश्चन को देख लेना, गलती मत कर देना। क्वेश्चन नंबर 3, पोर्टफोलियो में है कुछ नए क्वेश्चन हैं। सर ये क्वेश्चन कब आया था? ये भी आया था एग्जाम में नवंबर 2022। पढ़े।
लिखा मैसेज हैज सरप्लस अमाउंट, कितना पैसा है भाई? तो तीन करोड़ लग-, रुपया लगाना, तीन crore to invest and has shortlisted the following equity, और उन्होंने इनमें पैसा लगाया एस के पी डी सी और सबका बीटा दिया हुआ है। और अगर इक्वल अमाउंट में लगा रहे हो तो बताइए पोर्टफोलियो बीटा क्या होगा, डिवाइडेड बाय फाइव कर दे। इस टाइप का क्वेश्चन किया हुआ है हमने, ऐसा नहीं कि नहीं किया हुआ है, लास्ट में एक आध पॉइंट उसने जोड़ दिया था, वही समझने की कोई दिक्कत है। पॉइंट नंबर वन में कोई दिक्कत नहीं है, पॉइंट नंबर टू भी कोई नया नहीं है, ये भी ओल्ड ही है। वो बोल रहा है कि अगर हम फिफ्टीन परसेंट इसमें लगाते हैं, टेन परसेंट इसमें, टेन परसेंट इसमें और बाकी बचा हुआ बचे हुए दो में तो आंसर आ जाएगा। पॉइंट नंबर टू में दिक्कत नहीं है। पॉइंट नंबर थ्री में भी दिक्कत नहीं है, दिक्कत बस ये है कि वो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्या करता है, कॉन्सेप्ट क्या करता है कि वो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया, ठीक है, मेरे पास सॉल्यूशन होगा, यस सर, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया, पॉइंट नाइन एट आया, और सर यहाँ बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना निकाल लिया, वन पॉइंट वन फाइव, और मार्केट का कितना दिया, आर एम दिया है ट्वेल्व। तो रिटर्न ऑफ, अ, पोर्टफोलियो बताओ। तो वैसे तो यार सी ए पी एम बोलता R M plus R F plus R M minus R F into beta. इस पॉइंट में क्योंकि आर एफ नहीं दिया है तो बोल रहा है कि यार मार्केट का रिटर्न है बारह परसेंट मार्केट, और बीटा है पॉइंट नाइन या बीटा वन पॉइंट वन, तो यार जितना मार्केट बढ़ेगा उससे ज्यादा पोर्टफोलियो बढ़ेगा। तो वो सीधा आर एम, एक फॉर्मूला है इसमें R M into beta of portfolio कर देते हैं। क्या निकालने के लिए, पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालने के लिए, ठीक है। इसको ये थोड़ा सा याद करने वाला पॉइंट था। सर ये तो ऑलरेडी हमारा किया, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं ये, तो ये भी आपका पहले से किया हुआ है। तो प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम है यहाँ, पॉइंट नंबर फोर। बस ये समझना अच्छे से। If the company changes its policy to invest in three securities, मतलब, मतलब बोले सिर्फ तीन ही स्टॉक में पैसा लगाना है, पांच को छोड़ दो, तीन में, और कम से कम हर एक में ट्वेंटी परसेंट लगाना है, हर एक में twenty. This three security to diversify risk, you are requested to advise the company to have right mix of security to maximize the return in the following two scenario and also calculate the expected. Bull phase, bull का मतलब क्या लगता है सर? बुल का मतलब होता है कि मार्केट बढ़ेगा। मार्केट बढ़ेगा तो यार ऐसे स्टॉक में पैसा लगाओ जो बहुत तेजी से बढ़ेगा, मतलब जिसका बीटा ज्यादा है।
अब क्वेश्चन में बीटा ज्यादा किसका है, मैं रैंक देने की, तीन स्टॉक में रैंक देना, सबसे ज्यादा बीटा, सर सबसे ज्यादा पैसा इसमें लगना चाहिए, यस, उसके बाद इसमें लगना चाहिए, बिल्कुल सही, उसके बाद सर इसमें लगना चाहिए। तो इसमें क्योंकि ट्वेंटी परसेंट लगाना मेरी मजबूरी है, ट्वेंटी ट्वेंटी इसमें लगा देंगे, सिक्सटी इसमें लगा देंगे और बीटा पोर्टफोलियो लगा देंगे। तो कॉमन सेंस से हो सकता है क्वेश्चन। वही किया, अमाउंट लिखकर बताया, जरूरत नहीं है। ट्वेंटी ट्वेंटी इसमें लगाया, सिक्सटी इसमें लगाया, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो आ गए हम। और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो 1.72, तो बोल रहा मार्केट का रिटर्न अगर 10 हो जाता है तो, अगर मार्केट का टेन, टेन हो जाता तो ten into beta of portfolio हो जाएगा। बियर फेस मतलब बेयरिश, बेयरिश में क्या होता था, मार्केट डाउन होने वाला। सर ऐसे स्टॉक में पैसा लगाओ जिसमें बीटा कम हो। अगर फिर से मुझे मिक्स करना है तो फर्स्ट रैंक किसको दे दूंगा, इसको दे दूंगा, उसके बाद बीटा रैंक इसको दे दूंगा। मतलब सर इसमें कितना परसेंट लगेगा, ट्वेंटी परसेंट, इसमें भी कितना लगेगा ट्वेंटी, और बचा हुआ किसमें, इसमें लग जाएगा। हाँ क्वेश्चन कर सकते थे। तो ये किया तो बीटा आ गया पॉइंट वन फोर, और मार्केट का रिटर्न माइनस फाइव परसेंट है तो beta of portfolio into, um, R M minus beta of portfolio, तो आंसर आ रहा पॉइंट सेवन परसेंट। अच्छा क्वेश्चन था, ये नया था। तो इस क्वेश्चन में लास्ट वाला पॉइंट देख लेना, वो इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी नया है, एग्जाम में आया था सर, ये भी नवंबर दो हज़ार बाईस। देखिए यस सर, पढ़ते एक बार। <clears throat> Following is the information related to return on shares on तीन different company, A limited, B limited, C, और ईयर दिया हुआ, <clears throat> और हमें पोर्टफोलियो का maximum number of portfolio that's written if each portfolio consists of any two company share in proportion of 65% and 35% and suggest which portfolio provides highest return. भाई साहब ऐसा करना है, सबसे पहले इनका आपको एवरेज रिटर्न निकालना, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल जाएगा।
अब बोल यार ए बी और सी तीनों स्टॉक का कॉम्बिनेशन बनाना है और रखना है सिक्सटी फाइव परसेंट और दूसरे में रखना है थर्टी फाइव परसेंट। तो सर ए बी का बन सकता है, यस, ए के साथ सी का भी बन सकता है और सर बी के साथ सी का भी। तो सर इसमें सिक्सटी फाइव परसेंट ए में आ जाएगा और थर्टी फाइव परसेंट बी में आ जाएगा। तो फिर बी ए का भी तो बन सकता है, बी में पहले ज्यादा रख दो और ए में, हाँ इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाना। बता सकते हो कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे सर? छह। पहले ए बी ए सी और बी सी ले लेते और फिर बी ए सी ए और सी बी ले लेते, खत्म। पहला तो वो हो जाए। दूसरा पोर्टफोलियो निक-, रिटर्न निकालना, पोर्टफोलियो रिटर्न, पोर्टफोलियो का रिटर्न और फिर बीटा भी निकालना, मतलब पोर्टफोलियो का बीटा। अगर आप सिक्सटी फाइव थाउजेंड ए में लगा रहे हो, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड बी में लगा रहे हो, ठीक है, और फिफ्टीन थाउजेंड सी में लगा रहे हो, तो ये तो टाइम पास क्वेश्चन हो गया। यहाँ तीन स्टॉक में पैसा लगा रहे हो, तो सर आंसर तो आ जाएगा यस। कुछ समझने वाला था ही नहीं। देख लेना इस क्वेश्चन को, नया क्वेश्चन था। इसके बाद एक क्वेश्चन आया था एमटीपी में डला हुआ था अगस्त 2018, क्वेश्चन नंबर सिमिलर क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 37 पेज नंबर 76। याद करो, एक था सिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक रिस्क और टोटल रिस्क। पता नहीं याद है, याद है सर। और सर आप ऐसा बताते थे, मतलब सर आप variance of portfolio is equal standard deviation of A square, weight of A square, standard deviation of B square, weight of B square plus 2 into weight of A into weight of B into covariance AB. और कोवेरियंस ए बी निकालने के भी दो तरीके थे, यस, एक कौन सा था शार्प और एक कौन सा था मार्कोविट्स, याद है? शार्प का था बीटा ए बीटा बी ये वाला, और मार्कोविट्स का क्या था standard deviation of X, standard deviation of Y into correlation X M. Covariance निकालने के दो तरीका अच्छे से किया हुआ है। तो बच्चे पूछते थे सर ऐसे कब करना है, ऐसे कब करना, तब मैंने बताया था कि अगर सिस्टमैटिक रिस्क अनसिस्टमैटिक रिस्क पूछ रहा है तो बताएगा क्वेश्चन में कि मार्कोविट्स से करना है, और नहीं बताया तो आप इसी तरीके से करना शार्प के तरीके। अगर कोवेरियंस दे दिया तो यहाँ कोवेरियंस दिया हुआ है, तो सर ये जो कोवेरियंस है ये मार्कोविट्ज वाला है कि शार्प वाला है? तो भाई चेक कर लो, बीटा मालूम है, बीटा मालूम है और वेरिएंस ऑफ मार्केट भी मालूम है 100। तो चेक कर लीजिए, point four into point five into hundred, तो बीटा वाला तो कुछ और ही है। अच्छा सर, तो सर ये कौन सा वाला है? ये मार्कोविट्ज वाला होगा, शार्प वाला आपको निकालना पड़ेगा। सर हमें करना कैसे? अगर कोवेरियंस दिया है तो कुछ सोचना ही नहीं है, सीधा उठाकर, अ, वेरिएंस ऑफ पोर्टफोलियो निकाला। अब ये शार्प वाला है कि मार्कोविट्ज वाला है, डजेंट मैटर, लेकिन क्वेश्चन में अलग से बोला है पोर्टफोलियो वेरिएंस शार्प मॉडल से अलग से बोला है और मार्कोविट्ज से अलग से बोला है। तो भाई जब शार्प यूज करोगे तो बीटा वाला फॉर्मूला लगाना, जब मार्कोविट्ज करोगे तो ये वाला फॉर्मूला। इंपॉर्टेंट लाइन, अगर क्वेश्चन में सिस्टमैटिक और अनसिस्टमैटिक रिस्क की डिटेल दे रखा है, टोटल वेरिएंस इस तरह से, तो हमेशा हमें वेरिएंस ऑफ पोर्टफोलियो शार्प से निकालना है, ये वाला बीटा वाले से। सर अगर, आ, अगर कोवेरियंस दिया है तो फिर सोचना मत कि ये है कि ये, उठाकर कोवेरियंस लिख देना। सर अगर शार्प से भी पूछ रहा है और मार्कोविट्ज से भी पूछ रहा है जैसे इसमें बोला है, तो भाई साहब जो कोवेरियंस दिया है वो आपको मार्कोविट्ज वाला ही दिया रहेगा, आपको शार्प वाला निकालना पड़ेगा बीटा वाला, और दोनों के हिसाब से अलग-अलग covariance, uh, sorry variance of portfolio आता है, ये मैं आपको पता अच्छे से। तो बस इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं था, बस ये चीज मैं आपको याद दिलाने के लिए क्वेश्चन डालना था, बाकी तो आप ही लोग। क्वेश्चन नंबर 6 लिखा हुआ है, अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है और करवाया हूं मैंने, पर थोड़ा सा बहुत डिस्कस कर लूं तो ज़्यादा अच्छा। Following details are given for X and Y company stock, और ये कुछ दे रखा है आपको, सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क निकालना है, ठीक है, ओके सर। और पूछ रहा है कि कितना इक्वल है, ठीक है, ये हमारे काम की स्टॉक एक्स वाई और सेंसेक्स दिया है, एवरेज रिटर्न दिया, वेरिएंस ऑफ रिटर्न दिया 6.3, 5.6 और 2.25, बीटा दिया, कोएफिशिएंट कोरिलेशन दिया, और ये शब्द है कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। कोई ये नहीं कह सकता कि इसको मैंने करवाया नहीं है, बिल्कुल करवाया हूँ। कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन बच्चों को याद रहने नहीं रहता। आर स्क्वायर का मैंने बताया था सिस्टमैटिक रिस्क टोटल रिस्क से कितना परसेंटेज है, ठीक। उसने आपसे सिस्टमैटिक रिस्क अनसिस्टमैटिक रिस्क मांगा है, सवाल है सिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकाल सकते। ये जो है ये कौन सा रिस्क है सर? ये टोटल रिस्क है, टोटल, और ये वेरिएंस है। तो सिस्टमैटिक रिस्क निकालने के दो तरीके हैं सर। टोटल कितना, क्या हमें, हमें कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन दिया है सर 0.18, Point one eight total कितना दिया? सिक्स पॉइंट थ्री ज़ीरो तो क्या सिस्टमेटिक रिस्क निकल सकता है? Yes six point three into point one eight एक तो ये तरीका हो गया वन पॉइंट वन थ्री और इट मीन्स मैं कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन को यूज कर सकता हूँ। एक तो ये तरीका है। सर दूसरा सिस्टमेटिक रिस्क का क्या है? Beta square variance of market और बीटा दिया हुआ है क्या आपको? Yes point seven one square और वेरिएंस ऑफ मार्केट दिया two point two five point seven one into equal to into two point two five answer उतना ही आना है, उतना ही आएगा। इट मीन्स अगर मैं इस क्वेश्चन में कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन का यूज ना भी करूँ तो भी काम हो सकता है। ठीक है, कर लिया, ठीक है सर, हो जाएगा फिर तो, फिर कुछ नहीं था इस क्वेश्चन। ठीक है sir, that's it. Last topic करें, म्यूचुअल फंड। यस, खत्म करते कहानी म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड के देखते कितने क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन उठाते हैं। सर इस टाइप का क्वेश्चन किया हुआ है कि यस सर, कौन से नंबर पे किया वो किया था आपने, चाहो तो अपनी बुक खोलोगे तो उसमें question number eight page number eleven मिल जाए। बस एक बात है कि इस क्वेश्चन में एक्सपेंसेस रेशियो मांगा है, एक्सपेंसेस रेशियो, तो एक्सपेंसेस रेशियो का फॉर्मूला क्या है सर? और वो वाला क्वेश्चन डाला हुआ उसमें एक्सपेंसेस रेशियो नहीं मांगा था, तो सर एक्सपेंसेस रेशियो का फॉर्मूला था expenses per unit divided by average NAV per unit into hundred. ठीक है, ठीक है सर। अगर इस क्वेश्चन में एक्सपेंसेस देखोगे तो ये एक्सपेंसेस दिखाई दे रहा है four eight zero plus one five zero plus thirty eight lakhs में है। तो सर टोटल एक्सपेंसेस है सिक्स सिक्स एट और नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है? नंबर ऑफ यूनिट्स दिख रहा है करोड़ में four point two crore, four point two into hundred, तो इसको मैंने चार सौ बीस लाख कर, तो expenses six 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 eight divided by four. Sir expenses per unit आ गया one point five nine zero five expenses per unit. याद रखना यहाँ दो साल है टोटल मिला, सर ये दो साल के मिलाकर है, यस दो साल के एक्सपेंसेस पर यूनिट। अब देखो ये क्वेश्चन किया, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। एक्सपेंसेस पर यूनिट कितना आया one point five nine zero five.
1.59 डिवाइडेड। अब यार देखोगे अच्छे से तो एनएवी चाहिए मुझे, दो एनएवी, एक ओपनिंग एन क्लोजिंग एनएवी और एक ओपनिंग एनएवी, तो निकल सकता है इसका एवरेज। यस 98 पॉइंट। सर ये कहाँ से आया ये देख लेना आप, ये करवाया हूँ क्वेश्चन, बस मुझे एक्सपेंसेस रेशियो समझाना है थोड़ा सा कि एक्सपेंसेस रेशियो कैसे निकालना। तो 98.97 प्लस 54.52 डिवाइडेड बाई 2, तो सर ये आ गया 76.74 इंटू हंड्रेड। पर ये है दो साल का, तो एक साल का कितना, 1.5905 divided by 76.54 into hundred divided by 2, answer आ जाएगा आपका 1.036%। तो स्पेशल क्या था इस क्वेश्चन में, सिर्फ एक्सपेंसेस रेशियो आपका नहीं किया होगा बाई चांस इस क्वेश्चन में, क्योंकि उस क्वेश्चन में शब्द लिखे नहीं थे एक्सपेंसेस रेशियो, इसी वजह। क्वेश्चन नंबर 2 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बच्चों को समझ में नहीं आ रहा, बस वही समझाने की कोशिश कर। ठीक है सर, डिस्कस करें क्या? हाँ डिस्कशन कर। क्वेश्चन नंबर सर इस टाइप का क्वेश्चन क्या हुआ है, बैक कैलकुलेशन से हम कुछ निकालते थे कि किस दिन इन्वेस्टमेंट। तो mutual fund A, mutual fund B, mutual fund C, amount of investment, NAV, dividend yield दे रखा, बस तो यहाँ डिविडेंड यील्ड दे रखा तो हम वो अमाउंट में कन्वर्ट कर लेंगे हम लोग। एनएवी थर्टी फर्स्ट मार्च का देखा रखा, एनुअलाइज यील्ड दे रखा, 1 ईयर is equal to 365 दिन। सबसे पहले नंबर ऑफ यूनिट्स अलॉटेड बोल रहा है सर, ये काम हो जाएगा कि यस। इस टाइप का क्वेश्चन कहाँ किया है सर आपने? किया question number 15 page number 20, question number 15 page number 20, book में जाओगे तो मिलेगा, मई 2022 में आया। ठीक है सर, तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल सकता है कि निकल सकता है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट भी निकल सकता है कि यस, तो वो 31 मार्च को वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट भी निकल सकता, उसमें भी कोई समस्या। यस सर, जो नंबर ऑफ यूनिट्स निकलेगा ना उसको क्लोजिंग वैल्यू से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू ऑफ यूनिट्स भी। इसके बाद होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालने के लिए बोला, होल्डिंग पीरियड रिटर्न।
तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न में मुझे इनिशियल वैल्यू चाहिए, क्लोजिंग वैल्यू निकला, डिविडेंड यील्ड अमाउंट में लिख देंगे तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न आ जाएगा। और ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी आ गया eight percent minus three point eight percent और एट परसेंट। सर तो म्यूचुअल फंड ए और सी, ए और सी एक जैसे हैं, मतलब यार किसी में कम ना किसी में ज़्यादा, नहीं बेटे नहीं, ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न कुछ और दिन का हो सकता है, ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न कुछ और दिन का हो सकता है, तो इससे कंपैरिजन नहीं कर सकते, हमको एनुअलाइज रिटर्न ही देखना पड़ेगा। ठीक है सर। उसके बाद डेट ऑफ ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट वो निकाल ही लिया होगा, डेज, नंबर ऑफ डेज, पहले नंबर ऑफ डेज निकालना पड़ेगा और नंबर ऑफ डेज निकाल लिया 300 डेज, 124 डेज और 195 डेज, और इसके हिसाब से डेट ऑफ ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट भी निकल गया तीनों का। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक हमने ऑलरेडी किया हुआ है। ठीक है सर। टोटल रिटर्न बोला तो टोटल रिटर्न भी निकल जाएगा। अब यहाँ से पिक्चर स्टार्ट हुई, हमें ये रिटर्न देखना। और सर ये कितने दिनों के लिए है? 300 डेज, इसका होल्डिंग पीरियड। सर दूसरे का होल्डिंग पीरियड कितना था? 124 और 195, 124 और 190। ठीक है, अब, अब, अब सुनना है, अब काम की चीज है। Assuming past performance of all three scheme will continue for next year, जो पास्ट में हुआ वो आगे भी होगा, ये मानना है। तो what action the investor should take and what will be the expected return for next 1 year after the above action. क्या पूछ रहा है, क्या बोल क्या रहा है? बोल रहा है भाई मान लो आप सीए हो, ठीक है, आप सीए हो और मैंने 3 म्यूचुअल फंड होल्ड करके रखा और मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में भी वही होने वाला। अब ये बताइए कि अगर आपको कुछ बेचना खरीदना होता तो आप कौन सा म्यूचुअल फंड बेच देते और कौन सा म्यूचुअल फंड में पैसे वापस डाल देते। तो यार इसमें सोचना क्या, म्यूचुअल फंड बी इसमें तो नेगेटिव रिटर्न है तो रखने का सेंस ही नहीं, इसको बेचिए, सी में पैसा लगाइए। और म्यूचुअल फंड ए आपका भी एनुअल रिटर्न कितना है 9.733%, इसको भी बेचिए और सी में पैसे लगाइए। सिंपल, कुछ था नहीं, जिसमें ज़्यादा रिटर्न है उसमें पैसे लगा देंगे, जिसमें कम रिटर्न है वहां से पैसे निकाल लेंगे। यही एडवाइस हम करते और यही एडवाइस उन्होंने भी।
Redeemed mutual fund A and B and proceed in mutual fund C, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना है? 15। ठीक है, यहाँ तक सर इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट के लिए भी नहीं, लास्ट वाले पॉइंट के लिए डिस्कशन हो रहा है, जो भी हो रहा है। वाट बेटे ये इसी के साथ है, ठीक है, ये मिसप्रिंट हो गया है, मतलब ये था पॉइंट नंबर 6 और ये है पॉइंट नंबर 7। ठीक है, पढ़ूं एक बार क्या लिखा, will your answer as above point number 6, 6 नहीं जो भी होगा 6 चेंजेस, बताइए क्या आपका आंसर जो आपने ऊपर आंसर दिया है क्या वो चेंज हो जाएगा? If mutual fund charge exit load 5%, ओहो ये एक इंपॉर्टेंट बात, if the investor is redeemed within 1 year, within 1 year आप भी एक ही साल के अंदर आपको चेंज करना है तो आपको 5% एग्जिट लोड लग जाएगा। If so advise the investor what and when to be taken to the optimize the return. अब समझने की बात, अगर आपका क्या सजेशन था सर, ए और बी को बेचो और सी में पैसा लगाओ। भाई साहब सुनो मेरी बात, आपको एग्जिट लोड लगने वाला, एग्जिट लोड मतलब बाहर निकलोगे तो आपको कितना परसेंट लगेगा, 5%। ठीक है सर। सर सुनो सुनो, हाँ सर एक बात बताओ, यहाँ तो नेगेटिव रिटर्न है, नेगेटिव, बस इतना बताइए सर। अब सुन, अब, अब काम की चीज, अगर हम बी से सी में शिफ्ट होते भी है, बी से सी में शिफ्ट होते तो उधर हम एक्स्ट्रा रिटर्न कमा लेंगे, बिल्कुल सही बोल, कितना कमा लोगे एक्स्ट्रा, कितना कमा लोगे एक्स्ट्रा सर? एक्स्ट्रा हम 15% कमाएँगे। नहीं बेटे 124 दिन बा-, बाद बाहर निकलना है ना, तो एक्स्ट्रा कितने दिन के लिए इन्वेस्टमेंट कर पाओगे? बिल्कुल ध्यान से मेरी बात समझना। यहाँ टोटल कितना दिन है सर, यहाँ से मतलब नहीं है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, इसको भूल जाइए सर। यहाँ 124 दिन तक तो मुझे होल्ड करना है, उसके बाद टोटल मिलाकर साल भर में होता 365 दिन, साल भर में होता है 365 डेज, 124 तो यहाँ ऑलरेडी आपका निकलना है, 365 माइनस 120। तो सर अब दो सौ इकतालीस, टू फोर्टी वन डेज के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। कहाँ? सी में। अगर सी में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप कर सकते हो 241 डेज। टोटल मिला इंटरेस्ट कितना कमा रहे हैं सर? 15%, 15% कमाएँगे। 15% तो पर सी में जाइए तो 15, पर 15% तो 365 दिन में कमाओगे, तो 241 डेज में कितना कमाएँगे एक बार देख लें सर। 15 इंटू फाइव।
सर हम कमाएँगे यहाँ रिटर्न 9.90। ठीक है सर, अगर हम यहाँ जाते हैं तो अब भी जाते हैं 124 दिन में, क्योंकि हम अगले साल का वेट नहीं कर रहे, इसी साल जाने का सोच रहे, इसी साल जा रहे तो एग्जिट लोड लगेगा। हाँ कितना लगेगा बताओ ना, बोले 5% लगेगा, बोले लग जाने दो, अभी जितने दिन बचे ना उसके हिसाब से हम 9.90% कमाएँगे। अगर हम सी में चले जाते तो जितना एग्जिट लगने वाला है उससे हम एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, एक्स्ट्रा, और ये नेगेटिव रिटर्न तो अलग बचेगा हमारा। तो भाई साहब करना क्या, आज की आज आप एक काम करो, बी से सी में शिफ्ट हो जाइए, क्योंकि एक्स्ट्रा रिटर्न मिल रहा है ना, यहाँ कितना कमाएँगे 9.90 अगर इसी साल की बात हो रही है तो, और यहाँ कितना है 5% एग्जिट, 5% खर्च होता है तो हो जाए, हम कमाएँगे कितना 9.90। तो क्या हमें अभी शिफ्ट हो जाना चाहिए? यस, म्यूचुअल फंड सी में। ओके सर, ऐसे ही अब मैं किसकी बात करूँ, एक तीन सौ थ्री हंड्रेड डेज के लिए यहाँ अभी भी पैंसठ दिन, तो पैंसठ दिन में हम यहाँ जा सकते हैं तो 15% तो बताओ पैंसठ दिन के लिए अगर लगाते इस साल तो 65 डेज बाद बंद हो जाएगा, तो 65 डिवाइडेड बाय 365 तो कितना रिटर्न कमाएँगे, 15 into sixty five divided by three sixty, तो सर रिटर्न कमाएँगे 2.67%। अगर हम सी में शिफ्ट हो जाते हैं तो 2.67, पर इसके लिए हमको अभी के अभी कितना परसेंट खर्च करना पड़ेगा, 5% खर्च ये करना पड़ेगा, और यहाँ का भी तो थोड़ा बहुत रिटर्न कमाते हैं। बात समझने की कोशिश करो, अगर मैं अभी शिफ्ट हो, अगले साल तो कोई दिक्कत नहीं, कोई एग्जिट लोड नहीं, लेकिन अभी शिफ्ट होता हूँ तो मेरा 5%, कम से कम 5% तो एक्सपेंसेस है, यहाँ का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इसको तो छोड़ो 5%, और शिफ्ट होकर मैं कमाऊँगा कितना 2.67। मत हो शिफ्ट, वेट करो कितने दिन का, 65 दिन का वेट करो, 300 डेज हो चुके हैं, 65 डेज का और वेट कीजिए और अगले साल एग्जिट लोड लगेगा नहीं। दैट्स इट. वही उन्होंने समझाने की कोशिश भी नहीं की, उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड लिख दिया है। अगर एग्जिट लोड है 5% और एक साल के अंदर अंदर ही लगने वाला है तो इस कंडीशन में म्यूचुअल फंड बी को अभी शिफ्ट कर दीजिए, रिडीम्ड कर दीजिए, और म्यूचुअल फंड ए को 65 डेज बाद रिडीम्ड कर दीजिए। ठीक सर, फिर भी क्लियरिटी के साथ, क्लियरिटी के साथ क्वेश्चन नहीं बनाया सक-, जा सकता क्योंकि लास्ट पॉइंट के लिए बड़ा चाहिए था हमें, तो मतलब ये टाइम लगने वाला क्वेश्चन था ये, पर पता नहीं क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने लास्ट पॉइंट में चिपका दिया।
क्वेश्चन नंबर थ्री, सर इसके जैसा क्वेश्चन है और कहाँ है ये? Question number five is number seven, और ये एग्जाम में आया हुआ था और एग्जाम में आया हुआ था मई दो हज़ार बाईस में। दो पॉइंट इस चलते, बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं था। ठीक है सर, क्या था स्पेशल एक बार डिस्कशन कर ले कि दस लाख यूनिट्स थी, ठीक है, इश्यू किया था दस रुपए का एक, तो दस लाख इंटू दस सौ लाख हो गया, हंड्रेड लैक्स में से ये खर्च हो गया टोटल इन्वेस्टमेंट वगैरह करके, तो सर नाइन्टी नाइन लैक्स हमारा खर्च हो गया, तो एक लाख रुपए हमें कैश बचा था। ऐसा क्वेश्चन किया हुआ तो दिक्कत नहीं होने। बोले डिविडेंड मिला तो कैश में ऐड हो जाएगा, इंटरेस्ट मिला तो ये भी कैश में ऐड हो जाएगा। तो सर समस्या कहाँ से है? समस्या इन पॉइंट से। शब्द पढ़ोगे तो लिखा इकतीस दिसंबर को equity shares appreciated by fifteen percent, तो बोले इक्विटी शेयर पंद्रह परसेंट से एप्रिशिएट हो जाएगी, तो बच्चों का कहना सर सौ रुपए को पंद्रह परसेंट से बढ़ाना कि तीन सौ बीस को बढ़ाना, थ्री ट्वेंटी। इसी टाइप का और एक क्वेश्चन है जिसमें लिखा कि फेस वैल्यू को बढ़ाना है, ठीक है, पर इसमें तो कोई फेस वैल्यू लिखा नहीं है, तो सर तीन सौ बीस रुपए जो प्राइस है ना वो थ्री ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन परसेंट, उसको हमको प्राइस थ्री सिक्सटी एट कर देना, थ्री सिक्सटी एट। डिबेंचर ट्वेंटी परसेंट पे कोई दिक्कत नहीं। यहां से और पिक्चर है, सुनोगे, X Y Z, X Y Z मतलब, एक्स वाई जेड मतलब म्यूचुअल फंड ने जिस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया, तो लिख कि एक्स वाई जेड ने पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को एजीएम डिक्लेयर किया, ठीक है जी, एजीएम में डिक्लेयर किया इंटरिम डिविडेंड टेन परसेंट। कौन सी डेट लिखी है? पंद्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। अब इसकी वजह से बच्चे फंस गए, सर इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर्ड हो रहा है, मतलब सामने वाली कंपनी ने पैट थोड़ी नहीं किया भाई, डिक्लेयर्ड किया मतलब पैट किया, मतलब सर डिविडेंड, ये डिविडेंड भी तो मिला, यस ये भी डिविडेंड मिला और इंटरिम डिविडेंड भी मिला, तो क्या टेंशन है? Twenty five thousand into hundred into ten percent, twenty five thousand into hundred into ten percent, मतलब हमारा जो कैश आएगा उसमें इंटरिम डिविडेंड दो लाख पचास हजार प्लस हो जाएगा। डिविडेंड ये आठ लाख भी प्लस होगा, ये दो लाख पचास हजार भी प्लस हो जाएगा। इसके अलावा और एक दिक्कत है कि बोनस शेयर इश्यू हुआ दस के बदले में एक, और ये हुआ अट्ठाईस दिसंबर। तो बच्चों का ये कहना सर ये बोनस शेयर पर इंटरिम डिविडेंड नहीं मिलेगा क्या? यार कैसी बात करें, इंटरिम डिविडेंड की बात पहले लिखी हुई है, बोनस की बात शेयर की बाद में लिखी हुई है।
अब दस के बदले में एक, तो क्या नंबर ऑफ शेयर बढ़ जाएगी? यस। तो सर पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय दस, पच्चीस सौ प्लस पच्चीस हजार, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन फाइव हंड्रेड, और एक शेयर का प्राइस कितना हो जाएगा? थ्री सिक्सटी एट। बस यही था क्वेश्चन, बाकी कुछ था नहीं। तो नई चीज है इंटरिम डिविडेंड प्लस हो जाता है, और नई चीज क्या है, ये बोनस शेयर्स, इसको ध्यान रखना, बाकी और, और ये थ्री सिक्सटी एट, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ था। फॉलोइंग द इन्फॉर्मेशन, ये परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन, वैसे तो एक बात बताऊं आपको, performance evaluation of mutual fund का इस बार का क्वेश्चन, मतलब मई तेईस का क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसमें कुछ नहीं है सर। इससे क्या निकलेगा? परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन मतलब हमको रेशियो निकालना है, कौन कौन सा शार्प रेशियो और ट्रेनर रेशियो। तो सर उसके लिए हमको क्या लगेगा, हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न या एवरेज रिटर्न नहीं लगेगा, एवरेज रिटर्न, एवरेज रिटर्न निकल जाएगा, और फिर कोरिलेशन दिया है तो बेटा हो जाएगा क्वेश्चन। तो एग्जाम में था नवंबर दो हज़ार बाईस में, पर ठीक है कर लोगे, इसमें कुछ भी नहीं। ये क्वेश्चन मार्क वाला ये मैं करवा चुका हूँ, इस अटेम्प्ट में भी आया, ये वाला मैं करवा चुका हूँ, अच्छे से कर लेना बोनस के हिसाब से हो जाएगा ये। और सर ये भी क्वेश्चन ये भी करवा चुका हूँ, अगर आपको देखना है तो इसको मैंने पेज नंबर तो नहीं डाला हूँ, पर ये क्वेश्चन है हमारी बुक में, और ये भी क्वेश्चन है, ये दोनों क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, फिर भी देख लेना, बन जाएगा हंड्रेड परसेंट आप, ठीक है। बस इतना ही क्वेश्चन है, एडिशनल क्वेश्चन कर लेना। और एक कॉन्सेप्ट, एक और क्वेश्चन था एडजस्टेड प्राइस, खैर अभी तो इतना कर लो आज की क्लास में, इतना दो घंटे में कितना जितने भी टाइम है आपको बस क-, क्या करना, Exam Oriented बैठ के क्वेश्चन या आपने रिवीजन जो मैंने रिवीजन वीडियो डाल रखा ना वो कर लीजिए, उसके अलावा ये क्वेश्चन कर लीजिए, सफिशिएंट है, ठीक है। Thank you so much, bye bye.